दोस्तों नमस्कार, कैसे हो भाई? तो फिर आगे Physics Punch 6 के साथ आज Physics Punch 6 का सॉल्यूशन। रियल इसकी इतनी डिमांड हो जाएगी मैं सोचा ही नहीं था यार। दोस्तों दो मिनट आपसे बात कर लेता हूं। लॉकडाउन जो शुरू हुआ था तो हमारे सामने भी एक अंधेरा सा था, करें क्या, लेकिन अंदर कुछ करने की तमन्ना हो तो दोस्तों हर अंधेरे में उजाला होता है। आप जानते हो जब भी कोई फिल्म डेवलप होती है ना, कोई पिक्चर डेवलप होती है, हमेशा कहाँ होती है? अंधेरे में। यानी तस्वीर का निर्माण हमेशा अंधेरे में होता है। हमें खुद का निर्माण इस अंधेरे में करना था, कर लिया। तो हमने करे क्या, कहाँ से करें, कैसे करें। ये ऑडिटोरियम हमारा बना हुआ था, सेटअप मेरे बेटे साहिल ने पहले से तैयार कर रखा था। तो हमने स्टार्ट किया प्रीवियस NEET के पेपर का टॉपिक वाइज सॉल्यूशन। उसका एक अच्छा क्रेज बच्चों में रहा और उससे कॉन्फिडेंस आया कि यार एग्जाम में कुछ नहीं आता है। तो उसके बाद फिर हमने फिजिक्स का किया, केमिस्ट्री का किया, फिजिक्स अपलोड हो गया, केमिस्ट्री अपलोड हो गया। आज बायो भी, आज तारीख है 18 मई, 19 मई आते आते बायो भी आपके पास कंप्लीट आ जाए यूट्यूब पे। कहाँ? CLC Sikar यूट्यूब चैनल पे। फेसबुक पे तो पड़ी है, बट मेन कौन है? यूट्यूब चैनल है CLC का, जहां सब्सक्राइब कर लें आप। फिर एक Physics Punch हुआ था हमारा लास्ट जुलाई अगस्त में, बहुत शानदार हुआ। बट उसमें कुछ क्वेश्चन के आप JEE मेन लेवल के थे, अनवांटेड थे, वो डरावने, तो उनको रिफॉर्मेट किया। 5 वीडियो सॉल्यूशन आपके पास डाल चुका हूं टॉपिक वाइज। कुछ क्वेश्चंस को वहां मैंने एडजस्ट किया, इसलिए Physics Punch जो पहले मेरी साइड पे पड़ा था उसको उठाया वहां से और अब नया डाल दिया। 5 वीडियो आपके पास पहुंच चुके हैं। आज छठा वीडियो Rotational Motion का है। Rotational Motion से दोस्तों एग्जाम में करीब करीब एक क्वेश्चन आता है, दो भी आ जाते हैं, मतलब खाली कभी जाता नहीं है ये Rotational Motion कभी खाली नहीं जाता है। तो आज 18 मई है, 18 मई को आज, आज दोपहर शूटिंग शुरू कर रहे हैं भाई। पहले कई दिनों बाद दोपहर में काम शुरू किया। आज 3 बज रहे हैं, 3 मई को 3 बजे 18 मई को वीडियो शूट शुरू करने जा रहे हैं। हमारे जगदीश जी और किशोर जी हमारे साथ हैं, हमारे अभिमन्यु हमारे साथ हैं, हम 3-4 लोग मिलकर करते हैं। मैं पर्दे के सामने हूँ, पर्दे के पीछे हैं। शुरू करें तो दोस्तों इन वीडियो को आप देखें, और कई बार इसमें थोड़ी बहुत बोलचाल में कोई कोमा मात्रा की मिस्टेक रह जाती है तो उसको आप अपने खुद के सिक्स सेंस से ठीक कर लें, क्योंकि कई बार क्या शूटिंग में दोबारा फिर शूट करना अनकंफर्ट होता है। इतना मानता हूँ बच्चा अपने आप एडजस्ट कर लेता है। ओके डियर, बात शुरू करें। एक बात और कहना चाहूंगा, आज 18 मई को वीडियो बना रहा हूं मैं। हमने दोस्तों JEE NEET 2020 के स्टूडेंट्स के लिए आज 18 मई से क्रैश कोर्स स्टार्ट भी किया है, हिंदी मीडियम में भी, इंग्लिश मीडियम में भी। दूसरा, 21 मई से आपके अपने CLC foundation, pre foundation, target सभी कोर्सेज के बैच शुरू करने जा रहा है। और उसके बाद सुन लो, 21 मई के बाद हर थर्सडे को जब तक लॉकडाउन रहेगा हम नया बैच लॉन्च करेंगे। 11th bio, 11th math, 12th bio, 12th math, IT target, NEET target, 8th, 9th, 10th, pre foundation. और एक बड़ी सूचना, 11th math का बैच हिंदी मीडियम में भी हम लोग 21 मई शुरू करने जा रहे हैं। 11th bio, 12th bio, NEET target पहले से हिंदी इंग्लिश मीडियम में है। पहले 11th math, 12th math, I target को हम मिक्स मोड में ले रहे थे, क्योंकि IT Hindi में होता नहीं है मूल रूप से। बट 11th का जो बच्चा था हमें लगा यार अब स्कूल से पढ़ के आया है, इसको हिंदी मीडियम दे दो। तो 21 मई से इलेवंथ मैथ भी इंग्लिश मीडियम के साथ साथ हिंदी मीडियम बैच स्टार्ट होने जा रहा है। क्लियर? बाकी आप जानते हो CLC live dot in का जो हमारा टेस्ट सीरीज का जो प्लेटफॉर्म है वो आपके निःशुल्क है, आप उसको फॉलो करें। हजारों क्वेश्चन वहां पड़े हैं, उनके साथ आप मस्ती करें, एंजॉय करें और अच्छा करें। और 26 जुलाई को दोस्तों ठोक के आए। उसके अलावा हम एक होम असाइनमेंट भेजते हैं, वो आपको आने के लिए आपको मेरे व्हाट्सएप ग्रुप पे जुड़ना पड़ेगा। उसके लिए क्या करना, आप अपना नाम, अपना CLC का रोल नंबर या बाहर के बच्चे नॉन CLC, आपका कोर्स NEET है या आईआईटी है, उसका मीडियम और वो व्हाट्सअप नंबर जिस पे आपको होम असाइनमेंट चाहिए वो आप मेरे नंबर पे व्हाट्सअप कर दो। मेरा नंबर है double nine two eight seven three double eight double eight, आप जुड़ जाओगे मेरे से। एक आपको पता है शाम को डेली साढ़े छह बजे, शनिवार को छोड़कर डेली साढ़े छह बजे मैं CLC Sikar Facebook page पे लाइव आता हूं। आप यदि उसके साथ हो जाते हो ना, मेरे हजारों बच्चे जो नॉन CLC हैं, जो लाइव को पिछले एक महीने से लगातार देख देख के वो इतने जुड़ गए इंस्टीट्यूट से भी और खुद से भी। और कई बच्चे जो पहले 500 नंबर लेके आ रहे थे उनके 650 नंबर तक आ रहे हैं। इसका एक विशेष एग्जाम्पल तो मेरा विष्णाराम है, जो मेरा बाड़मेर का बच्चा है, वो तो झूम जाता है, कहता है, बहुत मजा आ गया मुझे। ऐसे बहुत से बच्चे। ठीक है डियर, तो ये थोड़ा सा इंस्टीट्यूट के बारे में बात थी। ओके डियर, सब सही चल रहा है, कूल रहें, मस्त रहें। एग्जाम 26 जुलाई की है, ठोक के आना है, भूलो मत है। 2016 में भी NEET का एग्जाम दोस्तों 24 जुलाई को हुआ था। क्यों पैनिक हो रहे हो यार, 2 दिन लेट हुए हैं, वहां पेपर आउट हो गया, कोरोना का फर्क पड़ता है। ओके डियर, एक बात और मैं कहना चाहूंगा, यदि आपके घर में कोई छोटा बहन भाई है जिस 10th का एग्जाम दिया है, वहां कई बार पेरेंट्स वेट कर रहे हैं यार लॉकडाउन के बाद जाएंगे ये करेंगे। अरे भाई सुनो, जो बच्चा इलेवंथ में आ रहा ना, उसकी एग्जाम 2022 में है, 2022 की एग्जाम पोस्टपोन नहीं होगी, लेट मत हो भाई। और लॉकडाउन का वेट मत करो खुलने का, पता नहीं संस्थाओं को अगस्त तक मौका नहीं दे, तो भैया ऑनलाइन क्लासेज ज्वाइन कराएं बच्चों को। यहाँ अपील भी करना चाहूंगा, बिल्कुल स्पष्ट अपील करना चाहूंगा मैं, यदि आपको लगता है CLC प्लेटफॉर्म सक्षम है, ईमानदार है, कैपेबल है, तो बाकी इस प्लेटफॉर्म को छोड़ के आपको अपने सारे मित्रों के, परिवार के सब लोगों का एडमिशन, चाहे eight nine, eight nine ten pre foundation हो, चाहे फाउंडेशन हो, चाहे टारगेट हो, चाहे आईटी हो या मेडिकल हो, CLC लाइव डॉट इन पे जाके ज्वाइन करवाएं। ये मेरी खुल के अपील है, क्योंकि दोस्तों मेरे लिए सब कुछ CLC है। CLC मेरे जीवन के साथ भी है, CLC जीवन के बाद भी है, और मैंने काम किया है, माफी बिल्कुल यूं कह सकता हूं, मैंने काम किया आपके लिए, मैंने आपको डेली लाइव मिला हूं आपसे, मैंने प्रीवियस पेपर दिए आपको, मैं पंच दे रहा हूं आपको, मैंने निःशुल्क खोली आपके लिए टेस्ट सीरीज। और दोस्तों पेपर को हमने 3-4 अटेम्प्ट तक फ्री कर दिया। नेक्स्ट आप जानते हो एक बार अटेम्प्ट करने के बाद हमने पेपर को 4 बार ओपन कर दिया, आप 4 बार एक टेस्ट दे सकते हो। अब इसके ज्यादा संस्था और भी कुछ चाहते हो मेरे से तो मुझे मैसेज करो, आपको मुझसे कुछ भी चाहिए मैं तैयार हूं। ठीक है डियर, मैं आपका सहयोग करूंगा, आप संस्था का सहयोग करें। बिल्कुल आप मेरे ब्रांड एम्बेसडर हैं, आप इंस्टीट्यूट के लिए मोटिवेट करें, जोड़े, क्यों जुड़ना है उसके ना कहीं उसको, तो क्यों ना अपने घर में जोड़ो ना यार। ओके थैंक यू, बात शुरू करें, आ जाओ डियर। अब क्वेश्चन नंबर 1, rotational motion, physics punch.
सिक्स आज वो साफ कहता है moment of inertia I of solid sphere about an axis parallel to a diameter and at distance x from it varies as. देखो सिंपल बात है। अगला कहता है कोई ठोस गोला है, लो जी, उसके व्यास, ये व्यास होता है, ये डायमीटर होता है, इसके समानांतर किसी अक्ष डिस्टेंस पे, लो जी खींच दो, ये कोई दूसरी लाइन है। तो दोस्तों हम जानते हैं जैसे कोई दूसरी लाइन आएगी I equal to क्या होगा, I naught M X square. Simple बात है, I equal to I naught M X square. बस अब तू एक काम क्या करते है, ये तेरा कांस्टेंट है तो अपने क्या कह सकते हैं इसको, ये तेरा सी है और ये अपना क्या है, अपन जानते हैं, थोड़ा सा मिटा दूं इसको मैं दोस्तों। एक इक्वेशन क्या होती है हमारी, y equal to M X plus C, बोल साथ हो जाए मेरे, y equal to M X plus C, y पर कौन है i, तो ये तो मेरा क्या कर दे, y कर दे, ठीक है डियर। C कौन है, कांस्टेंट, तो ये क्या हो गया तेरा c, और ये तेरा क्या है mx, ये mx है लेकिन ध्यान दे ये स्क्वायर में है, ये एक होता तब तो दोस्तों लाइन आपकी इसका ग्राफ आ जाता ऐसे, ध्यान देना क्लास, बट ये एक्स स्क्वायर है ना, तो एक्स स्क्वायर में पैराबोलिक बन जाएगा, तो आपका दोस्तों आंसर हो गया फर्स्ट। ध्यान देना बात का, यदि ये y equal to M X plus C होता है तब तो ग्राफ ऐसा होता है, बट देखो ये एक्स स्क्वायर हो गया तो स्क्वायर है तो पैराबोलिक हो जाएगा, तो दोस्तों आपका आंसर हो गया फर्स्ट। ये आप ये नहीं हो सकता इसमें भैया, ध्यान देना, ये मत कर देना कहीं, ये तब होता जब एक्स होता, ये एक्स स्क्वायर है। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं है ना। ये आप ये ये कौन है, समानांतर theorem, parallel theorem, parallel theorem, I equal to I naught plus M D square. Clear, जो बहुत काम आएगी आगे देखना मेरे क्वेश्चंस में। Okay thank you. Question number दो पढ़ ले, पढ़ लिया, आ जाओ। A thin hollow cylinder, hello, thin hollow cylinder मतलब रिंग, हेलो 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 भैया, solid cylinder disc, hollow cylinder ring, fix होता है। ठोस पाइप देखो आप काटो, आपके पास एक बड़ा कद्दू है मान लो, बड़ा कद्दू क्या होता है, ठोस पाइप होता है ना, काट, पीस कैसे बनेगा, डिस्क बन गई। और मान लो खोखला कद्दू है उसको काट तो क्या बन गई, रिंग, सीधी सी बात है। ठोस कद्दू काट, डिस्क बन जाती है, खोखला कद्दू काट है, रिंग बन जाती है। तो ठोस बेलन काटोगे तो डिस्क की भांति काम कर रहा है, खोखले को काटोगे तो क्यों भाई रिंग की भांति काम करेगा। बस आजा। साहब कहता है a thin hollow cylinder open at both end slides without rotating and then rolls without slipping with the same speed, the ratio of the kinetic energy in the two cases. दोस्तों यहां एक बात ध्यान सुनना, ये आपका कोई इंक्लाइंड प्लेन है, ध्यान दे क्लास, हेडिंग है, इसको बोलते हैं नत तल पे पिंड की लोटनी गति, rolling motion on inclined plane. एक तो दोस्तों गति क्या है कि ये ऐसे आ जाए, इसको बोलते हैं स्लिपिंग विदाउट रोलिंग। और एक दोस्तों ऐसी गति है जो ऐसे घूमते घूमते गेंद आपकी यहां आई, तो जैसे इसको बोलते हैं विदाउट स्लिपिंग रोलिंग। हिंदी बोलूं इसको बोलते हैं बिना लुढ़के रेखीय गति, इसको बोलते हैं लुढ़कती हुई गति, सीधी सी बात है। This is without rolling slipping, this is without slipping rolling. कहने का मतलब ये है, ये तो सिंपल रेखीय गति है। तो दोस्तों यहाँ जो ए है वो तो काम आएगा A equal to G sine theta, और यहाँ जो एनर्जी है वो इतनी आएगी हाफ एम यू स्क्वायर. दिमाग मत लगा। ये दोस्तों रोल भी कर रही है, और ये साइकिल का टायर मान ले यार, साइकिल का टायर चलता भी और घूमता भी है ना। हेलो, साइकिल का टायर चलता भी है और घूमता भी है, तो ये घूम भी रही है चल भी रही है। तो इसकी जो टोटल काइनेटिक एनर्जी है ना वो ऐसे होती है, half M V square plus half I omega square. I को मैं रिप्लेस करूंगा एम के स्क्वायर से, तो मैं पूरा करने के लिए देखो लास्ट फॉर्मूला बताऊं क्या आएगा, लास्ट आएगा हाफ एम यू स्क्वायर बाहर निकालूंगा, one plus K square by R square. मैं आपको कर रहा हूं, आई को रिप्लेस करते हैं एम के स्क्वायर से। के क्या है? ग्रेविटेशनल रेडियस, घूर्णन त्रिज्या, जो अलग अलग बॉडी के अलग अलग होगी। ओके डियर, तो आपके सामने सामने ये क्या है, half M V square plus half M K square. आप जानते हो दोस्तों V equal to R omega, omega क्या हो गया रे, V square upon R square. तो देखो वहां चल, तो हाफ एम वी स्क्वायर बाहर इसमें से कॉमन आउट ले ले, तो अंदर क्या बचा, one plus K square upon R square. ये पहला केस है जहां गतिज ऊर्जा है हाफ एम वी स्क्वायर। ये सेकंड केस है जहां energy half M V square one plus K square by R square. अब अगला साहब कहता थिन होलो सिलेंडर, लड़के थिन होलो सिलेंडर का के स्क्वायर बाई आर स्क्वायर कितना होता है भैया, वन होता है, M K square equal to M R square. Okay dear, अब अगला साहब कहता है दोनों परिस्थितियों की काइनेटिक एनर्जी का रेशियो बताओ। कौन सी, पहले क्या कर रहा है, बिना लुढ़के फिसल रहा है, ये रहा, ये रहा फर्स्ट ए हाफ है एम वी स्क्वायर, और उसके बाद क्या है, लुढ़कते हुए चल रहा है, तो ये हाफ है M V square one plus K square by R square, ये कैंसिल आउट है, K square one, one by one, ये वन प्लस वन क्या हो गया टू, तो वन अनुपात टू। दोस्तों रेशियो क्या आ गया, एक अनुपात, ध्यान देना भैया, यहाँ आंसर दो अनुपात एक भी है। हेलो लड़के, यहाँ एक आंसर वन is to to है, एक टू इज टू वन है, सिली मिस्टेक मत करना। क्वेश्चन की भाषा मैं बार बार कहता हूं, फिजिक्स उसी को आती है जिसको लैंग्वेज पढ़नी आती है, वो चाहे हिंदी हो चाहे इंग्लिश हो। फिर सुन ले, ये तेरे सामने है न तल पे पिंड की लोटनी गति, rolling motion on inclined plane. तो एक तो है स्लिपिंग विदाउट रोलिंग और एक है रोलिंग विदाउट स्लिपिंग। तो एक जगह काम आएगा जी साइन थीटा, और यहां याद कर एक क्या होता है, G sine theta upon one plus K square by R square. और एनर्जी की बात करें, यहां सारी कौन है, काइनेटिक। ये मैं यहां आराम से बोल रहा हूं क्योंकि बार बार काम आएगा।
केवल रेखीय गति है, केवल लीनियर मोशन है, तो गति क्या होती है? Half M V square. Sorry, गतिज ऊर्जा क्या होती है? Half M we square. यदि केवल घूम रही है तो हाफ आई ओमेगा स्क्वायर, लेकिन घूम भी रही है चल भी रही है जैसे साइकिल का टायर, तो half M V square plus half I omega, इसको बोलते हैं translatory kinetic plus rotatory kinetic, दोनों का जोड़ होने के बाद टोटल काइनेटिक। क्लियर? और वहां दोस्तों मैंने आई को रिप्लेस कर दिया एम के स्क्वायर से, ओमेगा को कर दिया we square बटे we upon are से, तो फॉर्मूला बन गया। याद रख ले भैया, एक बार बोर्ड खाली करना। ले मैं तो एक नई बात बता दूं, तीन प्रकार की एनर्जी है रे, केवल का हाफ एम वी स्क्वायर, केवल रोटेशनल हाफ आई स्क्वायर, और दोनों हो तो half M V square one plus K square upon R square. ध्यान दे, यह है स्थानांतरण गतिज ऊर्जा, ट्रांसलेटरी काइनेटिक एनर्जी। यह है पूर्ण घूर्णन गतिज ऊर्जा, रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी। यह है टोटल काइनेटिक एनर्जी। ये बहुत बड़ा पॉइंटर है। रेशो निकालना हो, इसका इससे निकालना हो, इसका इससे निकालना हो, तो क्वेश्चन बनते हैं, एग्जाम में आते हैं। हमारा प्रश्न सॉल्यूशन करना है मकसद नहीं है रे, इन प्रश्नों के आसपास बात को लपेटना है पूरी को ईमानदारी से। मेरा दावा तो नहीं है, मेरा आपके प्रति विश्वास है, खुद का अनुभव कहता है। यदि आप फिजिक्स के प्रीवियस पेपर का सॉल्यूशन देख लो CLC का, और ये पंच के बीस के बीस प्रश्न देख जाओ और ईमानदारी से देख जाओ, जिस ईमानदारी से मैं बना रहा हूं दोस्तों, तो मेरा दावा है 160 नंबर वो बच्चा ला सकता है जिसके कभी अपने कोचिंग के टेस्ट में 70 से ऊपर नंबर नहीं आए होंगे। लेकिन ये जिगरे में आग भी चाहिए और मेरे प्रति विश्वास भी चाहिए। ओके, thank you दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 3, ये दोस्तों Rotational Motion का मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालने के बेसिक क्वेश्चन है। इस पर थोड़ा ध्यान से बैठ जाओ, अच्छा क्वेश्चन है। देखो मैं इसको बिना पेन चलाए कर दूंगा पहले तो, फिर बताऊंगा पेन तो पढ़ ले क्वेश्चन क्या है। पढ़ा? Four solid spheres each having mass m, radius r are placed with their centers on their four corners of square side A, then the moment of inertia of the system about an axis, इस अक्ष के प्रति मोमेंट ऑफ इनर्शिया चाहिए। देख रहे भैया, ये गोला अक्ष पे बैठा है तो दो two by five M R square, two by five M R square, इसके लिए two by five M R का मतलब ए, एक ही बात है। गोले का क्या है, रेडियस are है, तो गोले में तो आर आएगा और ये डिस्टेंस ए है, तो इसका क्या है two by five M R square, two by five M R square. ये क्या है two by five M R square plus M A square, two upon five M R square upon M A square. तो two by five M R square कितनी बार आ गया, चार बार, तो कितना हो गया आठ बट्टे पांच ए, आठ बट्टे पांच एम आर स्क्वायर, एक इसका एम ए स्क्वायर, एक इसका एम ए स्क्वायर, ये आंसर आ गया। पता कहां बुद्धि की जरूरत है। ओ लड़के, ओ लड़के, ओ लड़के, ओ लड़के, I equal to I naught M D square. ये समानांतर प्रमेय कहलाती है, पैरेलल थ्योरम कहलाती है, जो इस टॉपिक में सबसे ज्यादा यूजफुल है।
फिर सुन ले यार, यहां क्या रखा, ले बेटा के दोबारा कर दूं, यहां क्या रखा हुआ है, एक सॉलिड रखा हुआ है, उसके एक्चुअल में देखा जाए तो कहां से गुजर रही है ये, व्यास से गुजर रही है। एक बात ध्यान देना भैया, जब वस्तु ठोस होती है ना, मान लो एक बड़ा तरबूज है, आपने एक बड़ा किला लिया और आपने इसको आर पार पार करा दिया, तो भैया इसी का नाम तो डायमीटर है और इसी का नाम सेंटर से गुजरने वाली परपेंडिकुलर है, अक्ष एक ही होती है दोनों यहाँ पर, हेलो दो नहीं यहाँ पर, ये तो डायमीटर के सापेक्ष है, ये तो व्यास के सापेक्ष है, और एक केंद्र से गुजरने वाली अक्ष के प्रति कितना, दो बटा पांच एम आर स्क्वायर, तो इसका दो बटा पांच एम आर स्क्वायर, इसका दो बटा पांच एम आर, किस अक्ष के प्रति भाई, इस अक्ष के प्रति। अब दोस्तों आपको इसके साथ निकालना है तो अपन जानते हैं क्या कहेंगे इसको, I naught plus M D square, तो ये दो बटा पांच M R square plus M A square, दो बटा पांच M R square plus M A square, तो दो बटा पांच एम आर स्क्वायर कितनी बार आया, चार बार, तो आठ बटा पांच एम आर स्क्वायर, और ये M A two M A square. ये फिर से सुन ले यार, कोई दिक्कत? ओके, एक बात और सुनना, पिछले प्रश्न में मैंने काटने की बात में जो कद्दू काम लिया, वो कद्दू मतलब लौकी, अभी दिमाग में आया कद्दू का मतलब मेरा लो, लौकी जो लंबा सा होता है ना ऐसे लंबे लौकी, उसको काटे ऐसे, तो है ना लौकी है वो प्रॉपर, कद्दू, कद्दू गोल होता है, लंबी चीज होती है। ओके थैंक यू दोस्तों। क्वेश्चन नंबर फोर बिल्कुल अपने आप में कॉन्सेप्ट है, पूरी दुनिया है, शुरू हो खत्म हो जाएगी दोस्तों। हकीकत में इसमें एक ही चीज काम आएगी, tau equal to R cross F, सीधी सी बात है। और कोई वस्तु इक्विलिब्रियम कंडीशन में है, वो नहीं घूम रही है, इसका मतलब टो क्या है, जीरो है बस। तो दोस्तों अगला कहता है, इस आप क्वेश्चन पढ़ लो, क्या है लो, पढ़ लिया क्वेश्चन आपको दोस्तों कहता है वो इसके सापेक्ष इक्विलिब्रियम में है, तो देखो दोस्तों इस 16 multiply G L one equal to M G multiply L two, बोल हाँ या ना, क्यों, इसका आर क्रॉस एफ, एफ कौन है, एम जी, इसका R cross F, okay colour change कर ले, और इसका क्या होगा डियर, इसका M G L one equal to चार G multiply L two, page खाली करना भैया। ओके डियर, ये दो इक्वेशन तेरे सामने आ गई। आजा भैया इन दोनों इक्वेशन को अपन सोल्व कर लेते हैं। जी से जी तो काट दे, वैसे जी से जी की जरूरत नहीं होती, वो लिखा मैंने पूरा आपको समझाने के लिए। दोस्तों 16 L one M L two, तो एम इक्वल टू है 16 L one upon L two, और इधर तेरे सामने M L one equal to four L two. Clear? अब तू यहां से एल टू गायब कर दे, एल टू गायब करेगा तो देख सिक्सटीन एल वन, जहां एल टू वहां क्या आएगा, एम एल वन मल्टीप्लाई फोर, ये कैंसिल आउट हो गया, ये तेरा एम स्क्वायर दोस्तों ऊपर चला गया, ये सोलह चौक चौसठ हो गया, चौसठ का रूट कर ले, एम का मान क्या आ गया, आठ के जी। ओके जरा क्वेश्चन आ जा भैया, एम का मान एट के जी, तो एम का मान एट, ये रहा भैया एम का मान एट के जी, तो दोस्त ये रहा तेरा M equal to eight K G, तेरा आंसर आ गया। सिंपल और श्रेष्ठ।
बैलेंस है, इधर का आर क्रॉस टो, इधर का tau, R cross F, R cross R one F one equal to R two F two, four equilibrium position. Okay, thank you. Question number five, देखो इस क्वेश्चन को पढ़ लो, इसको पढ़ने से पह-, करने से पहले आपको मैं ट्रिक बता दूं, आप पेज खाली करेंगे, पेज खाली करें भाई। देखो डियर एक बात ध्यान दो, यदि ये कोई आपकी एल लंबाई की छड़ है, इसका मास एम है दोस्तों, इस अक्ष के प्रति आपको आई पूछे, याद कर ले भाई, इस अक्ष के प्रति आई है M L square upon twelve, याद करना पड़ेगा। अब दोस्तों मैं कलर चेंज करके तेरी हेल्प कर दूं, अगला इस अक्ष के प्रति पूछ ले, ध्यान दे क्लास, इस अक्ष के प्रति तेरे से आई पूछ ले तो मैं तेरे को पैरेलल थ्योरम को अप्लाई करना सिखा देता हूं। इसके प्रति पूछे तो सबसे पहले आप इसके समानांतर लो, समानांतर कौन है? आई नोट। ये डिस्टेंस क्या है तेरी? डी। डी किसके बराबर है? एल बाई टू के। ये कौन है? नया आई। तो आई क्या होगा रे? I naught plus M D square. बोल हाँ या ना? I equal to I naught plus M D square. D क्या है? L by two. I naught क्या है? आई नोट है M L square upon twelve. D क्या है? एल बाई टू, उसका स्क्वायर है तो क्या करोगे? M L square by four. दोस्तों इनको देखो बारह एलसीएम लो तो ये तेरे सामने सामने आंसर आएगा three, sorry M L square by three. कितना आएगा? M L square by three. तो भाई याद करना पड़ेगा, यहां एम एल स्क्वायर बाई बारह होता है और यहां एम एल स्क्वायर बाई थ्री होता है, याद रखना पड़ेगा भाई जी, डॉक्टर बनना है तो नहीं छोड़ दे, कोई खास बात नहीं है। आजा अब क्वेश्चन में आजा, बस हो गया। फोर थिन रोड, ये लो जी, ये फोर रोड है, भूल जा बाकी रोड को, एक रोड को आजा। इस रोड के कारण इस पे कितना मोमेंट ऑफ इनर्शिया है, तो डियर इस अक्ष के प्रति निकाल, इस अक्ष के प्रति कितना है? M L square by twelve. ये डिस्टेंस क्या है? एल, तो वो क्या है? एल बाई टू। तो हकीकत में दोस्तों इस अक्ष के प्रति जो है वही अपने गुणा भाग करेंगे तो M L square by three आ जाएगा। इस एक के कारण M L square by three, इसके कारण M L square by three. और एक बात सुनना रहे, ये thanks दो इस मोमेंट ऑफ इनर्शिया को कि स्केलर क्वांटिटी है, इसलिए जोड़ दे। कल को काश वेक्टर होता तो पंगा कर देता है, स्केलर है जोड़ दो। तो दोस्तों एक के कारण इतना है तो चार के कारण हो गया four M L square by three, four M L square by three. ध्यान दे, इस रोड के प्रति यहां कितना है? M L square by twelve plus, plus M D square, D कितना है? एल बाई टू, वो गुणा भाग कर M L square by four, M L square three आएगा। वो किस एक के कारण, दो के कारण, चारों के कारण कितना हो जाएगा? चार से मल्टीप्लाई कर दे।
पक्का? ओके थैंक यू। हाँ दोस्तों क्वेश्चन नंबर छह पे जाने से पहले पांच में एक बात जो बीच में रह गई थी, हमने कहा आई मोमेंट ऑफ इनर्शिया जड़त्व आघूर्ण सदिश नहीं, हाँ ये अदिश नहीं है, ये सदिश भी नहीं है, ये परदिश है, ये ना स्केलर है ना वेक्टर है, ये टेंसर है। टेंसर में क्या होता है, किसी एक अक्ष के प्रति बात करते हो क्या बन जाती है, स्केलर बन जाती है। तो मोटी बात यह है कि ये अदिश राशि है, इसलिए हमें जोड़ बाकी वेक्टर का दिमाग नहीं लगाना है। ओके, अब सिक्स क्वेश्चन में आओ दोस्तों। ये दोस्तों मेरा प्रिय प्रश्न है भाई, ध्यान सुन ले भाई, भूल जा क्या प्रश्न है, पेज खाली कर रहे हैं दोस्तों। ये कोई पाथ है सर्कुलर, कोई पार्टिकल यहां से उठ के यहां चला गया, थीटा घूम गया, और यदि इसका मैग्नीट्यूड चेंज नहीं हो, इसकी डायरेक्शन चेंज तो होगी, यहां ये डायरेक्शन है, यहां ये डायरेक्शन है, तो वेक्टर चेंज तो हो रहा है इसका, इसका दिशा चेंज, डायरेक्शन चेंज तो हो रही है, बट वो कहता है समान वेलोसिटी से कोई पार्टिकल, समान स्पीड, सॉरी स्पीड सेम है, इसका मतलब इसका संख्यात्मक मान चेंज नहीं हो रहा है, फिर भी दोस्तों डायरेक्शन बदलने से वेक्टर चेंज तो हो रहा है ना, तो इसमें कितना चेंज होता है, माना इसका वेग यहाँ v है और यहाँ भी वो v dash कह देंगे, तो दोस्तों यहाँ जो v में चेंज है वो दोस्तों बहुत प्यारा फॉर्मूला है, two v sine theta by two. डांट मान ले भाई इसको, बहुत प्यारा क्वेश्चन है। यदि कोई चीज थीटा एंगल पे घूम जाता है, कोई डेटा, सॉरी चीज क्या, कोई डेटा थीटा एंगल पे घूम जाता है अपने न्यूमेरिकल वैल्यू को कांस्टेंट रखते हुए, ओके डियर, जैसे स्पीड कांस्टेंट रखें तो भी आपकी वेलोसिटी चेंज होती है due to change in direction, this equal to two v, तो वी के आर बोल दो, कोई भी आर बोल दो, कोई आर वेक्टर है, तो दोस्तों two r sine theta by two. ध्यान देना, जब गौर किया ना आपने कि कोई पार्टिकल यहां से यहां आ गया, नब्बे डिग्री घूम गया, याद कर रहे साइन नाइनटी क्या होता है, साइन नाइनटी बाई टू क्या हो गया, बोल बोल, साइन फोर्टी फाइव, साइन फोर्टी फाइव क्या होता है, वन बाई रूट टू। याद कर दोस्त, इसका चेंज क्या हुआ, रूट टू भूल गया क्या रे, जब दो वेक्टर का अपन नाइनटी पे करते रूट टू are नहीं आता है क्या, वही चीज तो है। चल आगे चल, इसको तो वन एट्टी कर दे, ये वाले यहां से घूम के यहां गया, तो याद कर यहां से घूम के यहां गया, इधर वी है और इधर तेरा क्या है, माइनस we है। हकीकत देखा जाए तो चेंज we से माइनस we पे गया लड़के, प्लस दो से माइनस दो पे जाने पे चेंज चार का होता है। ओ भाई ओ भाई जल्दी मत कर, जीरो एक प्लस दो माइनस एक माइनस दो, सोच माइनस दो से प्लस दो पे जाने पे चार का चेंज होता है। यहां देख, यहां से यहां आया वन एट्टी घुमा, साइन वन साइन नाइनटी एक हो गया दोस्तों, टू भी आ गया ना तेरे सामने है। और ये थ्री सिक्सटी घूम गया तो तेरा सामने वापस थ्री सिक्सटी घूमते जीरो हो गया, लौट के बुद्धू घर को आ गया, जहां चले वहां आए, वेक्टर खत्म हो जाता है। क्यों? वेक्टर का अर्थ ही क्या होता है, final minus initial. Vector quantity पथ पे डिपेंड नहीं करती है। Okay thank you. Okay dear, तो पूरी थोड़ी समझ में आ गई, तो इसका आंसर ये रहा two v sine theta by two. Okay thank you. दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवन जो है ना, वो थोड़ा सा कॉन्सेप्ट का क्वेश्चन है, इसमें ध्यान देना। तो क्वेश्चन पढ़ो क्या है, एक बड़ी पुली है, एक छोटी पुली है, पर दोनों पुलियां ऐसे जुड़ी हुई। एक मान लो बड़ी पुली है, उस पर छोटी पुली है, बड़ी पुली पर रस्सी घूम रही है, छोटी पर रस्सी घूम रही है, सिस्टम एक है, पुली की साइज बड़ी है बट दोस्तों सिस्टम दोनों का एक है। जब सिस्टम दोनों का एक जब होता है तो डीए तो जानता हूं उन दोनों का अल्फा ए इक्वल टू क्या होगा, अल्फा बी होगा। एंगुलर एक्सेलरेशन चेंज नहीं हो सकता। एक निकाय के आप जानते हो दोस्तों कभी एक्सेलरेशन दो नहीं हो सकते। लीनियर मोशन होता तो रेखीय त्वरण होता, ये घूर्णन गति है तो कोणीय त्वरण हो जाएगा, बस सीधी सी बात। अब प्रश्न पढ़ो क्या है, अब मैं प्रश्न पे आता हूं। अगला, in the pulley system stick to each other, मतलब बंधी हुई है। If radius of the bigger and smaller pulley 2 और 1 मीटर, बड़ी की दो सेंटीमीटर दो मीटर है, छोटी की 1 मीटर है, वो कहता है एक का ये एक्सेलरेशन है, तो वो कहता है direction the acceleration of the block B, तो बी का डायरेक्शन क्या है, अल्फा ए इक्वल टू क्या कर दिया अपन ने, अल्फा बी कर दिया। बस अब तो एक बात जानता my dear, A equal to क्या होता है, आर अल्फा, तो अल्फा इक्वल टू क्या हो जाएगा, ए बाई are. कहीं कोई दिक्कत नहीं, ए की वैल्यू दे रखी है, तो अल्फा ए क्या लिखू रहे, A A upon R A, A B upon R B, बता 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 बस। ओके, ए ए ए ए क्या आ रहा है, और पांच, आर ए कितना है, आर ए कितना है भैया, देखना भाई, आर ए कितना है टू, बड़ी कौन है वन, वन ए, ए छोटी वाली है भैया, ए छोटी वाली है तो वन, और ए बी कितना लड़के, ए बी कितना है निकालना है, ए बी आपको निकालना है, आर बी कितना भैया टू, तो ये ले भाई ए बी का मान क्या आ गया टेन मीटर पर सेकंड स्क्वायर। पता क्या दिक्कत है, कॉन्सेप्ट समझ यार। एक बड़ी पुली छोटी पुली जुड़ी हुई है, बड़ी पे रस्सी है, छोटी पे रस्सी है। दोस्तों एक सिस्टम के कभी दो त्वरण नहीं हो सकते, वो चाहे लीनियर मोमेंटम हो चाहे एंगुलर मोमेंटम हो, एक सिस्टम के दो एक्सेलरेशन नहीं हो सकते। बस alpha A equal to alpha B, और ए इक्वल टू क्या होता है आर अल्फा। ये इतने फॉर्मूले याद रखने पड़ेंगे अपने को। जैसे दोस्तों पता लगा फाइव मीटर पर सेकंड स्क्वायर किसका मात्रक है, लीनियर एक्सेलरेशन का मात्रक, ध्यान ना, ये रेखीय त्वरण का मात्रक है, कोणीय त्वरण मात्रक नहीं होता, वो तो radian per metre, radian per second square होता है, radian per second square. Okay thank you. Question आठ, कॉन्सेप्ट वाइज सबसे प्यारा सबसे इजी क्वेश्चन पढ़ लो क्या है दोस्तों। साहब कहता है एक व्यक्ति घूमते स्टूल भुजाएं फैलाए बैठा, अचानक, ये छोड़ो ये सब एक सिंपल क्वेश्चन है दोस्तों। स्टेज घूम रहा है, हम उस पर खड़े हैं, अब हम हाथ फैलाएं, उठें, बैठें, कुछ भी करें, इस सिस्टम पे बाहर से कोई फोर्स नहीं लग रहा है। जब बाहर से कोई फोर्स नहीं लग रहा है तो बाहर से कोई टॉर्क भी नहीं लग रहा है। याद करो फोर्स जीरो होता है तब होता है लीनियर मोमेंटम कंजर्वेशन, रेखीय संवेग संरक्षण। जब टो जीरो होता है तो एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन, कोणीय संवेग संरक्षण। भूल गए क्या रहे, जब F इक्वल टू होता है तो dp by D T होता है, जब टो होता है तो दोस्तों dg by D T होता है, F zero तो dp equal to zero. इसको बोलते हैं रेखीय संवेग संरक्षण, इसको बोलते हैं एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन। यह प्रश्न किसका है, एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन का है। इसका मतलब दोस्तों J equal to क्या है? कांस्टेंट। J क्या होता है? I omega. इसका मतलब I omega equal to क्या है? कांस्टेंट। I दोस्तों क्या होता है? M के स्क्वायर, और तेरा omega equal to constant. Okay, बात हो गई। अब आजा, तो खुद कह रहा है मैं भुजाएं फैलाए बैठा है, यदि मैं अचानक सुन रहा है, अचानक मेरी भुजाओं को सिकोड़ दूं, इसको आप आर कह सकते हो एम के से, मैं भुजाएं सिकोड़ देता हूं तो मेरा आर कुछ कम हो जाएगा। दोस्तों जब आर कलर चेंज करे, जब ये चीज कम होगी तो इसको बढ़ाना ही पड़ता है, क्योंकि आपको दोनों के गुणनफल को क्या रखना है? कांस्टेंट। एम तो चेंज नहीं होना। This is best example of angular momentum है कंजर्वेशन। क्लियर क्या हो गया भाई? Second, his moment of inertia, उनका जड़त्व आघूर्ण, हाँ सिंपल है, एक बात है, जड़त्व घट जाएगा, ऐसे बोल दो, चाहे आई घट जाएगा ओमेगा बढ़ जाएगा। और अगला ओमेगा पूछ तो हम क्या ओमेगा, देखो पहला ऑब्जेक्ट है, कोणीय वेग घटेगा ना, मोमेंट ऑफ इनर्शिया घटेगा, यस, कोणीय वेग नियत रहेगा, मतलब ही नहीं है, कोणीय समय बढ़ जाएगा ना, तो चार ऑब्जेक्ट पर देख लो। बात क्या है? एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन की। ये कब है? जब बाहर से किसी प्रकार का कोई फोर्स से नहीं लग रहा। Okay, thank you. Question number 9, देखो भाई, लीनियर मोमेंट और रेखीय मोमेंट, बस दोनों एक ही है। रेखीय गति बोल दो चाहे घूर्णन गति बोल दो, कोई फर्क नहीं है, बेसिक कॉन्सेप्ट सेम है, केवल टर्म चेंज हो रही है। आज वो क्या कहता है, the instantaneous angular position of a point on rotating wheel is given by this theta equal to, आजा लड़के, theta equal to two T cube minus six T square. दोस्तों अगला साहब कहता torque on the wheel becomes zero. Torque दोस्तों व्हील पे जीरो करना है। टॉर्क का मतलब ये होता है, अब टॉर्क को मत याद कर, तो एफ को याद कर, F equal to M A, F zero करना है तो एम तो कभी जीरो होने से रहा, आपको क्या करना पड़ेगा, ए जीरो। गांठ बांध लो। एक लड़का कल मैसेज भी आया था, मैंने किसी क्लास में बोल दिया था कि एफ जीरो होता है तो वी जीरो हो जाता है। वी नहीं भाई, हो सकता है बोलने में गड़बड़ होगी होगी। F equal to M A, F equal to zero, तो एम और ए का मल्टीप्लिकेशन जीरो होगा। अब एम जीरो हो गया तो बॉडी नहीं है बोले आदमी, तो एम तो जीरो होने से रहा, ए जीरो करना होगा। ए जीरो का मतलब क्या, ए जीरो है, त्वरण जीरो है, इसका मतलब वेग वेलोसिटी कांस्टेंट है। शायद कहीं मैंने बोल दिया हुआ, बोलने में हो जाता है कि वेलोसिटी जीरो है, वेलोसिटी जीरो नहीं भाई, ए जीरो है तो वेलोसिटी कांस्टेंट है। अब आजा, जहां एफ है वहां टो कर दे, जहां एम है वहां आई होता है, जहां ए है वहां अल्फा होता है। फिक्स तरीका है, थोड़ा कंपेयर कर। वहां जो काम एफ करता है यहां वो काम टो करता है, वहां जो काम एम करता है यहां वो काम आई करता है, वहां जो काम ए करता है यहां वो काम अल्फा करता है। तो भाई तेरे को टो जीरो करना है तो अल्फा जीरो कर दे। और अल्फा कैसे होता है तो जानते पहले थीटा होता है, थीटा को तू एक बार डिफ्रेंशिएट करेगा तो वही तेरा ओमेगा आएगा, और दोस्तों इसको तू दो बार डिफ्रेंशिएट करेगा, ओमेगा को एक बार डिफ्रेंशिएट कर दे, चाहे दोस्तों थीटा को दो बार डिफ्रेंशिएट कर दे, बस उसको क्या कहें, अल्फा कहेंगे। तो कहने का मतलब यह है इसको दो बार डिफ्रेंशिएट करके अवकलन करके जीरो कर दे। तो एक बार करूंगा, देख d theta by d t पूरा करे ना, कोई आलस नहीं अपने को। तो this is six t square minus twelve t. एक बार फिर कर दोस्त, d theta square d t square, तो ये क्या है twelve t minus twelve equal to zero. तो स्पष्ट है t equal to one second. ये ले भैया t equal to one second पे और जीरो हो जाएगा। बताए इसमें क्या बताऊं यार, भोले आदमी घंटे चक्कर है गया। लेकिन कंपेयर कर दोनों को, यही रेखीय गति है। सुन ले रहे भाई, डिस्प्लेसमेंट के बाद वेलोसिटी, वेलोसिटी के बाद एक्सेलरेशन, वो चाहे लीनियर का हो चाहे एंगुलर का हो। Okay, thank you. Question number ten दोस्तों, क्वेश्चन नंबर टेन को भूल जाओ आप, क्या है पहले देखो। एक कोई छोटी पुली है, एक कोई बड़ी पुली, सीन देखो, और इस पे बेल्ट घूम रहा है। भाई अच्छी तरह गांठ बांध ले रहे, कुछ भी हो जाए चाहिए, इनके रेखीय वेग अलग अलग है नहीं हो सकते। रेखीय वेग अलग अलग नहीं है तो रेखीय त्वरण भी अलग अलग है नहीं, यानी लीनियर वेलोसिटी और लीनियर एक्सेलरेशन दोनों के इक्वल हैं। तो मैं ये कहूंगा A A equal to A B, बस A A equal to A. बुद्धि लगा यार, छोटी पुली है बड़ी, ऐसे बेल्ट घूम रहा है, पर एक ध्यान देना रहे ओमेगा अलग अलग है, तो उतने समय में छोटी पुली के चक्कर ज्यादा हो जाते हैं, बड़ी पुली के चक्कर कम होते हैं। और इसीलिए पुलियां लगाई जाती हैं, पुली लगाई जाती हैं कि हमें ताकत कम लगानी पड़े। पुली का कॉन्सेप्ट यही है इंजीनियरिंग में। लेकिन दोस्तों उस बेल्ट का रेखीय वेग, लीनियर वेलोसिटी अलग अलग नहीं हो सकती। बस यहीं से कहानी स्टार्ट। ना वेलोसिटी अलग होगी तो ना त्वरण, हाँ यदि ऐसा हो गया तो बेल्ट टूट जाता है। अक्सर बेल्ट तभी टूटते हैं जब ये आपका रेखीय त्वरण डिस्टर्ब होता है। अक्सर पुली पे के बेल्ट टूटते हैं ना, वो इस कारण होता है। ओके डियर, अब आ जाओ क्वेश्चन सुन लो क्या है भैया। अब तेरे सामने सामने है। अब दोस्तों A A equal to A B. अब हम एक बात जानते हैं दोस्तों, ए इक्वल टू क्या होता है, आर अल्फा। आर अलग अलग है, अल्फा भी अलग अलग है, ध्यान देना, ओमेगा अलग, कॉमन सेंस की बात है यार, ऐसे घूमेगा तो ये जितने में समय में दो चक्कर लगाएगी उतने में ये एक चक्कर लगाएगी, बड़ा चक्कर हो गया ना, बस आ जा। तो A A equal to A B. अब तेरा ए ए क्या है, ए ए क्या होगा, R A alpha A equal to R B alpha B. ये मैं मेरा कॉन्सेप्ट बोल रहा हूं, अभी मैंने क्वेश्चन नहीं पढ़ा मैंने, ये मेरा इस पे एक यूज है। अब मैं प्रश्न पढ़ता हूं क्या है। A wheel A has radius 20 centimetre, Coupled by belt to wheel B radius 30 centimeter as shown in figure, wheel A increase its angular speed from rest at uniform rate 3.14 radian per second square. The time for wheel B to reach a rotational speed of 100 revolution per minute, assuming that belt does not slip will be. वही बात है, बेल्ट स्लिप नहीं हो रहा है, यानी लीनियर मोमेंटम, लीनियर डेटा में कोई चेंज नहीं हो रहा है। तो डियर अपन सबसे पहले तो यहां अपनी बात शुरू करें। एक बार आप ऐसा करें भाई, पेज खाली कर लें, तो मैं क्वेश्चन पेपर से देख लेता हूं डेटाओं को। ओके डियर, पेपर खाली करें अपन, तो आपके सामने सामने है आर ए, आर ए, बोलो बोलो भैया, alpha A, R B, alpha B. Okay dear, अगला साहब कहता है ए की रेडियस कितनी है, 20 सेंटीमीटर। अल्फा ए क्या है भाई, साहब कहता है ए विराम से नियत दर 3.14 रेडियन पर सेकंड स्क्वायर। ओके, मात्र क्या होता है, radian per second square. R B क्या है डियर, तेरे क्वेश्चन दिखा रखा है, आर बी कितना भैया, आर बी 30 सेंटीमीटर, तो पॉइंट थर्टी। और दोस्तों अल्फा बीटा हमारे पास अभी नहीं है, तो अल्फा बीटा की value, sorry, beta alpha B, B का एंगुलर एक्सेलरेशन, इसको इससे मिटा दे तो ये तेरे सामने आ जाएगा, इसको पाई कह दे यार, सीधी सी बात है। This becomes 2 pi by 3 आया ना। अब देख, अब क्वेश्चन पर साहब कहता है डियर, वो कहता है the time of wheel B to reach rotation speed 100 revolution प्रति मिनट। विराम अवस्था से कहां जा रहा है, 100 चक्कर प्रति minute. Oh dear, oh dear, oh dear, वो तो एफ होता है, सीपीएस। अगला क्या कह रहा है, 100 रिवोल्यूशन चक्कर, जिसको अपन बोलते हैं सीपीएस। ओके डियर, और ये पर मिनट है, इसमें 60 से डिवाइड कर दे भैया, ये तेरा क्या आ गया, एफ। अब तेरे ओमेगा बनाना है तो वो क्या होता है, 2 पाई एफ। बोल हाँ या ना। तेरा कार्यक्रम स्टार्ट कहां से हुआ, जीरो से, कहां तक पहुंचा, इस तक। ओके डियर, ए भूल गया क्या रे, omega equal to omega naught plus alpha T, याद आ रहा है? अरे v equal to U plus A T, तो ओमेगा, what is omega, वो रहा, देखो वो रहा, वो रहा, वो रहा, 2 पाई मल्टीप्लाई एफ। एफ क्या है तेरा, हंड्रेड अपॉन सिक्सटी, जिसको अपन क्या कह सकते हैं, दस बट्टे छह। ओमेगा नोट क्या है, जीरो। बोल बोल, ओमेगा नोट क्या है, जीरो, प्लस अल्फा क्या है, ये रहा अल्फा क्या है, टू पाई बाई थ्री, और ये तेरा मेरे भाई टी। देख टू पाई से टू पाई कैंसिल आउट कर दे, तीन को इससे काट दे, तो दोस्तों टी बराबर टेन बाई टू, तो टी का मान बिल्कुल स्पष्ट रूप से आंसर क्या आ गया, 5 सेकंड। आप आंसर में आ जाएं दोस्तों, ये आंसर देखो 5 सेकंड आ गया। ये क्वेश्चन थोड़ा देखने में लंबा लग सकता आपको, लेकिन है कॉन्सेप्चुअल, एग्जाम में आ सकता है। कॉन्सेप्ट क्या है, कॉन्सेप्ट दोस्तों स्टार्ट यहां से हुआ, कॉन्सेप्ट स्टार्ट यहां से हुआ, A A equal to A B.
लीनियर डेटा चेंज नहीं होते हैं ऐसे क्वेश्चन में, और यदि लीनियर डेटा चेंज हो गए तो बेल्ट टूट जाएगा, क्वेश्चन खत्म हो जाएगा। ओके, thank you दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 11, समानांतर थ्योरम, पैरेलल थ्योरम का एक बहुत प्यारा क्वेश्चन है। मैं इसको वैसे पढ़ा चुका दो क्वेश्चन पहले, दोबारा देख लो। क्या कहता है जी, एम मास व एल लंबाई की एक पतली, ए लड़के ये ले, एम मास है, एल लंबाई की पतली छड़ है, और दोस्तों साहब कहता है इसकी लंबाई के लंबवत किसी अक्ष के प्रति एम एल स्क्वायर बटे नाइन है। तो, तो सुनो सुनो सुनो, ये कोई अक्ष है, इसके प्रति तो क्या होता है रे, M L square by twelve. अब वो कहता कोई अक्ष है मुझे नहीं पता, ये अक्ष मान लो, ये अक्ष है, इस अक्ष के प्रति जो इससे किस दूरी पर है, एक्स दूरी पे है, वहां कितना है, M L square by nine है। तो अगला कहता एक्स की वैल्यू बताओ। लड़के कहां दिक्कत है यार, I equal to I naught plus क्या होगा, M X square. I equal to I naught plus M X square. I क्या है पूरा एम एल स्क्वायर बट्टे नाइन, आई नोट क्या है बोल बोल, M L square by twelve equal to क्या है, एम, एम तो बोलेगा छोटा बड़ा नहीं है, ये क्या है एम एक्स स्क्वायर। अब देख ये M L square by twelve, nine minus M L square twelve, तो माइनस कर ले यार, एक बट्टा नौ में से एक बट्टा बारह घटा, इसका आएगा बारह एक सौ आठ, इसका रास्ता ही नहीं है कोई, तो ये कितनी बार भाग गया, बारह बार, ये कितनी बार गया भाई, नौ बार, एक ही रास्ता है, कोई तरीका नहीं भाई। बारह नम्मा बारह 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 को दस से गुणा करो कितना होता है एक सौ बीस, नौ से गुणा करो कितना आ गया एक सौ आठ, ये बारह बार गया एक बार, बारह माइनस नौ कितना बचा भैया तीन, तीन बट्टा कितना है एक सौ आठ, इसकी वैल्यू है three upon one zero eight, यानी ये माइनस होगा ना इधर, तो आप थोड़ा ध्यान दे क्लास इस पे। तो ये तेरे सामने क्या आ गया three M L square upon one zero eight equal to क्या है एम एक्स स्क्वायर, एम से एम कैंसिल आउट, इसको काट देना यार, ये थर्टी सिक्स हो गया ना, अरे भाई तीन का भाग दे, तीन तीन नौ, और ये तेरा क्या आया एक्स स्क्वायर, तो ये एक्स रूट कर ले तो एल बाई सिक्स आ गया दोस्तों। आंसर क्या आ गया एल बाई सिक्स, आंसर क्या आ गया भाई एल बाई सिक्स। क्लियर। ये समानांतर थ्योरम, पैरेलल थ्योरम का Best एग्जांपल है, अब तक पल्ले पड़ गया होगा। ओके थैंक यू. और दोस्तों यदि पैरेलल थ्योरम पल्ले नहीं पड़ी तो इस क्वेश्चन में आपके समझ में आ जानी चाहिए, और फिर भी नहीं आई तो भाई साहब मैं हाथ जोड़ता, मेरे बस की बात भी नहीं है। आजा पढ़ ले क्या है। तीन वलय हैं जो ऐसे रखी हुई हैं, यहां कई क्वेश्चन बनते हैं। तीन रिंग हो सकती हैं, तीन डिस्क हो सकती हैं, तीन खोखले गोले हो सकते हैं, तीन ठोस गोले हो सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता उस चीज से, आप तो मूल बात समझ लो। अगला साहब three rings each of mass P, mass P and radius Q are arranged as on this this this. अच्छा मास को पी लिया, खास बात नहीं, कोई बात नहीं। The moment of inertia of the Y Y dash के प्रति आपको इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया बताना है। ध्यान दे क्लास, वाई वाई डैश के प्रति निकालना है तो हम पूरी बात लिखो तेरे प्रति, तो आई वाई वाई डैश अपन कह देंगे I one plus I two plus I three, एक का निकालो, दो का निकालो, तीन का निकालो। सबसे पहले दोस्तों मैं निकालता हूं I three. स्पष्ट है दोस्तों, ये रिंग है, ये इसका डायमीटर के सापेक्ष है। रिंग में डायमीटर के सापेक्ष दोस्तों जो आई होता है वो होता है हाफ एम आर स्क्वायर। अब ये लफड़ा यहां पर एम की क्या रखना है पी, और आर पे क्या रखना है क्यू, कोई खास बात नहीं, लास्ट में चेंज कर देंगे। अब आप देखो आई टू निकालो आप, मेरे साथ हो क्लास, जैसा I one का आएगा वैसा आई टू का आएगा। अब आप देखो ये एक है, इसके प्रति निकालोगे तो दोस्तों ये आप diameter plus I D square, hello M D square sorry, तो आप इसको I one कहें चाहे आई टू कहें, ये क्या आएगा रे, इस डायमीटर के प्रति कितना होता है M R square by two, ये डिस्टेंस क्या है आर, प्लस क्या होगा रे एम आर स्क्वायर। ये एक्चुअल में क्या हो गया three by two M R square. ओ लड़के इसके कारण भी कितना three by two M R square, इसके कारण भी कितना three by two M R square, तो three by two two three by two डेढ़ डेढ़ कितना हो गया तीन, थ्री एम आर स्क्वायर, उसके कारण कितना है आधा, तो तीन में आधा जोड़ कितना हुआ साढ़े तीन, सात बट्टा दो, सात बट्टा दो, सात बट्टा दो, सात बट्टा दो, ये रहा। अब एम को पी कर दिया, इसको क्या फर्क पड़ता है इस चीज। अब यदि, अब सुन मैं सीधा करूं, यदि डिस्क होती, ये डिस्क होती तो ये क्या होता M R square by four, ये क्या होता पांच बट्टा चार एम आर स्क्वायर, ये क्या होता पांच बट्टा, तो उसका होता पांच बट्टे five by four M R square plus five by four M R square plus M R square by four. यदि ये ठोस गोले होते, सुन जान, ये सॉलिड गोला होता तो ये कितना होता दो बटे पांच एम आर स्क्वायर, ये क्या होता रहे दो बटे पांच M R square plus M R square, सात बटे पांच एम आर स्क्वायर, सात बटे पांच एम आर स्क्वायर, सात बटे पांच एम आर स्क्वायर प्लस दो बटे पांच एम आर स्क्वायर। खोखला गोला होता तो कितना होता दो बटे तीन एम आर स्क्वायर, ये पांच बट्टा तीन एम आर स्क्वायर, ये पांच बट्टा तीन एम आर स्क्वायर। पहले पढ़ रही है बात, चारों हो गए यार, अब और तो बता क्या करूं तेरे लिए मैं, मस्त है, thank you. Question thirteen theory का क्वेश्चन है, the angular momentum of a system of particles is conserved. कणु के एक निकाय का कोणीय संवेग, मुझे इतना ही पता भैया, कोणीय संवेग कंजर्वेट तभी होता है जब टो इक्वल टू जीरो होता है। पढ़ ले क्या कहता है, when no external force acts upon the system, when no external torque acts on the system. ये ले भैया आंसर हो गया। दोस्त कोई बाह्य बल कार्य नहीं करता है, वो होता है लीनियर मोमेंटम कंजर्वेशन। वो क्या होता है लीनियर मोमेंटम कंजर्वेशन, और टॉर्क जीरो है तो angular momentum conservation. Okay thank you दोस्तों। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, फिर वो पूरी दुनिया है अपने आप में, पूरी दुनिया है, शुरू होती है क्वेश्चन में खत्म हो जाएगी और आगे पीछे कोई लिंक नहीं है। ये वो प्रश्न देखे हुए हैं तो छोटा पड़ता, नहीं देखे तो भाई जी आदमी वहां पर टाट कुछ नहीं है। ये क्या कहता है देख डियर सुन, प्रश्न मैं बताऊं क्या है यार, एक कोई रोड है उसको दो रस्सियों से बांध रखा है यार, तो एक एक रोड है उसको छत पे बांध दिया ना, तो एक ये टी वन तार कोई तनाव है, टी टू तनाव है, दोनों ने बैलेंस कर रखा उसको, इतनी बात तो है ना, बस आ जा। क्या कहता है, ये uniform rod of mass M length L is suspended with two massless, अच्छा स्ट्रिंग्स का मास नहीं होता है इन चीजों में, फिर वो IT बन जाती है। As shown figure, if the rod is at rest in horizontal position, the ratio of tension, और वो रोड क्या है, इक्विलिब्रियम कंडीशन में है, बस सीधी सी बात है दोस्तों। माना ये जो रोड है इसका जो कंप्लीट मास है वो अपन कहां मान लेते हैं डियर, सेंटर पे मान लेते हैं, ये ये ले यहां मान लिया, ठीक है। एक एम जी किधर है, नीचे की ओर, टी वन टी टू किधर है, ऊपर की ओर, उन दोनों ने क्या कर रखा है, इसको बैलेंस कर। बहुत सिंपल बात कर रहा हूं, ये ले T one plus T two equal to small M G, बोल मेरे हिसाब से दिमाग की जरूरत ही नहीं है। अब डियर टी वन टी दो अननोन डेटा है, अब आप इस एक के रेफरेंस में बात करनी पड़ेगी अपने को, टो इक्वल टू वाली बात, इसके रेफरेंस से बात करेंगे तो इसका तो दोस्तों जीरो हो गया, ये सेंटर मास यहां रखा हुआ है, ये टोटल डिस्टेंस एल है तो ये क्या होगी, एल बाई टू, तो dear small M multiply G, torque equal to R cross F, किसके multiply L by two equal to, ये कौन है, फोर्स क्या है, टी वन, किस डिस्टेंस पे आ रहा है, थ्री एल बाई फोर पे, क्योंकि डिस्टेंस कितनी है, बस दोनों को इक्वल क्यों कर दिया, क्योंकि ये टॉर्क, ये रोड घूम नहीं रही है, टॉर्क नहीं है इस पे, तो clockwise equal to anti clockwise, इसका एक तरीका होता है, बस आजा मेरे यार, हो गया, ये ले एल से एल कैंसिल आउट कर दे, ठीक है डियर, तो ये तेरे सामने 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 इसको तू टू कर दे, तो तेरे सामने टी वन की वैल्यू क्या आ गई देख, two M G by three, बोल बोल हाँ या ना, आ गई ना, टी वन क्या आ गया, two M G by three, आजा टी वन रख दे यार, ये ले टी वन क्या है, two M G by three plus क्या है टी टू इक्वल टू क्या है एम जी, तो यार टी टू जब एम जी में से two M G by three जाएगा तो क्या बचेगा रे, एम जी बाई थ्री, तो टी वन तो है टू एम जी बाई थ्री और टी टू है एम जी बाई थ्री। अगला टी वन से टी टू रेशियो पूछता है तो टी वन तो टू एम जी बाई थ्री है, T two M G by three है, तो दोस्तों आंसर क्या हो गया, दो अनुपात एक। भैया क्या दिक्कत है, है ना, एक बड़े क्वेश्चन शुरू हुआ खत्म हो गया, कौन है, tau equal to R cross F है। सुन ले, इक्विलिब्रियम होते ही tau clockwise equal to tau anti clockwise, ये कर दिया कर बस सीधी सी बात। ओके थैंक यू. नंबर पंद्रह दोस्तों आप जानते हो सबसे Best क्वेश्चन है, कहने की बात ही नहीं है। The moment of inertia of uniform circular disc is maximum about, दोस्तों मैक्सिमम हमेशा उसके किनारे पे होता है, सीधी सी बात, कहने की बात ही नहीं है। मिनिमम कहां होता है, ये दिस इज मिनिमम और दिस इज सेंटर पे मिनिमम होता है, और जितना दूर सेंटर से जाओगे वो मैक्सिमम है, और सेंटर से मैक्सिमम दूरी किसके बराबर होती है भैया, रेडियस के बराबर है, त्रिज्या से बाहर हो जाए किसी चीज के तू अधिकतम क्या है वहां उसके तू पहुंच जा सरकमफेरेंस पे, सरकमफेरेंस पे वैल्यू अधिकतम होती है, सेंटर पे वैल्यू उसकी न्यूनतम होती है। Okay dear, thank you.
दोस्तों क्वेश्चन नंबर 16 मैं ये कह सकता हूं कि अच्छा क्वेश्चन है, बट ये एससी वर्मा टाइप बुक से लिया हुआ क्वेश्चन है जो थोड़ा सा मेडिकल से ऊपर होते हैं, थोड़ा समझने का प्रयास करना। जो क्या कहता है, a solid homogeneous sphere is moving on rough horizontal surface, partially rolling and partially sliding. बस फिसल भी रहा है और लुढ़क भी रहा है। ड्यूरिंग बताओ कैसे, जैसे बारिश के दिनों में आप जा रहे हो, आप साइकिल ब्रेक लगाते हो तो साइकिल चल घूमती भी है और जो रपटती भी है, ये वो सीन है। बस during this kind of motion of the sphere, दोस्तों इस प्रकार के जब भी बातें होंगी तो इसका आंसर दोस्तों सेकंड होगा। गोले का तल के संपर्क बिंदु के प्रति कोणीय संवेग हमेशा क्या रहेगा, इसका कंजर्वेट रहेगा। और लड़के इसके प्रति नहीं है रही है, ये इसके प्रति है जो इसके टच में है। बस मैं मानता हूं थोड़ा सा थ्योरी का एक अपर लेवल क्वेश्चन है, आपका सेकंड आंसर हो गया। The angular momentum of the sphere about the point of contact with the plane is conserved, ये गलत लिखा हुआ है, ठीक है, thank you. दोस्तों क्वेश्चन नंबर 17 जो है ना वो इस टॉपिक का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसको बोलते हैं rolling motion on inclined plane, न तल पे पिंड की लोटने गति। लो मैं आपको पूरा क्लियर कर देता हूं यार, पेज खाली कर, ये पूरा समझ लो आप, ये काम आएगा। देख भाई, ये तेरा कोई इंक्लाइंड प्लेन है जिसकी हाइट एच है, यहां कोई बॉडी है, ये डिस्टेंस एस है, और ये बॉडी दोस्तों ऐसे घूमते हुए यहां आ रही है, ये एंगल थीटा है। डियर, जब बॉडी ए पॉइंट पर है तो इसकी सारी की सारी एनर्जी क्या है, एम जी एच। जब ये बी पॉइंट पे आ गई तो लुढ़की भी है और चली भी है, तो half M V square plus half I omega square. थोड़ा साथ हो भी, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है डियर। अब एच हमें नहीं पता है, तो दोस्तों आप इसमें साफ साफ दिख रहा है what is tan theta, H upon S equal to क्या है भैया, टेन थीटा। अब चलो sorry sine theta, not tan theta, sine theta क्या है, sine theta equal to H upon S. तो दोस्तों एस क्या बनता है इसमें, एस डॉट साइन थीटा, ध्यान रखना चीज का, ये मेरे काम आएगा आगे। मैं रिप्लेस कर दूं इसको, देखे M G S S sine theta, सीधा कर दूं रहे, इस हाफ एम वी स्क्वायर को बाहर निकाल लूं तो याद कर मैंने अभी कुछ दिनों पहले तेरे बताया था, सॉरी कुछ देर पहले, half M V square one plus K square by R square, M से एम कैंसिल आउट कर दे तो लड़के we square का फॉर्मूला है G S sine theta one plus K square upon R square. Okay dear, और इसको थोड़ा और आगे लूं तो मैं जानता हूं फॉर्मूला होता है मेरा V square equal to U square plus two A S. U क्या है, जीरो, तो we square बराबर टू ए एस, तो इसकी जगह वैल्यू पुट कर दो दोस्तों, this becomes two A S, this is G S sine theta one plus K square upon R square. देख दोस्त, तो ये रहा, V square equal to U square plus two S. यहाँ भी टू था भैया एक, देखिए रहा, यहाँ भी टू है, तो दोस्तों टू से टू कैंसिल आउट कर दो, ठीक है ना, एस से एस कैंसिल आउट कर दो, तो भैया मेरे एक मास्टर फॉर्मूला बन जाता है A equal to G sine theta upon one plus K square by R square. गांठ बांध ले रहे, यदि यहाँ केवल रेखीय गति करे, केवल लीनियर गति करे, तो ए इक्वल टू क्या काम आएगा, जी साइन थीटा, और रोल करती आ रही है तो A equal to G sine theta one plus K square by R square. ठीक है डियर, यहां तक बात हुई। अब यहां प्रश्न आता है कई बार कि यहां एक बड़ा गोला छोटा, उससे छोटा गोला छोटा, उससे छोटा गोला छोटा, तो पहले कौन आया बाद में कौन आएगा। दोस्तों गोला छोटा हो बड़ा हो उसका K square by R square वही रहेगा, ए सेम रहेगा, तो समय सेम लगेगा। लेकिन यदि वो कहता है ठोस गोला है, एक कोई रिंग है और एक कोई डिस्क है, इनको एक साथ छोड़ें, तो ध्यान देना दोस्तों, रिंग का K square by R square one होता है, सबसे ज्यादा होता है, तो ए सबसे कम होता है, वो आराम से आएगी, सबसे बाद में आएगी। और K square by R square दोस्तों जितना कम होगा उतना ए ज्यादा होगा, जितना ज्यादा त्वरण होगा वस्तु उतनी ही जल्दी नीचे आएगी। सीधी सी बात ये कि क्वेश्चन या तो आगे आएंगे या आप देख गाइडों में आते हैं कि एक इंक्लाइंड प्लेन पे एक ठोस गोले को, एक रिंग को, एक डिस्क को एक साथ छोड़ा, तो रिंग का K square by R square one है, डिस्क का K square by R square one by two point five है, गोले का K square by R square दो बट्टा पांच पॉइंट चार है, तो गोले का पॉइंट चार, डिस्क का पॉइंट पांच, रिंग का एक, तो सबसे कम कौन है पॉइंट चार, तो सबसे पहले कौन आएगा गोला, फिर कौन आएगी डिस्क, फिर कौन आएगी रिंग। लेकिन गोला छोटा या बड़ा है इसका टाइम से कोई संबंध नहीं है। हेलो, गोला तीन गोले छोड़ दे, छोटा गोला, बड़ा गोला और बड़ा गोला, वो तीनों एक साथ आएंगे, तो गोले का K square by R square अलग अलग नहीं होता है। बोला या ना, गोला हो, डिस्क हो, रिंग हो, ये सुंदरता, इसलिए पूरी बात रुकी है मैंने। ओके, मैंने तेरे को समझाया है। अब मैं क्वेश्चन में आता हूं, आजा भैया, क्वेश्चन क्या कहता है पढ़ ले। एम द्रव्यमान की कोई बॉडी है, नतल पे नीचे की फिसल रही है, ओ भाई तो फिसल रही है, वी वेग से तल के निचले छोर पे पहुंचती है। यदि ये वस्तु छल्ले के रूप में होती और लुढ़कती तो नीचे पहुंचने में इसका वेग क्या होता है। सीधी सी बात, जब दोस्तों बड़ी सीधी सीधी सी बात है, फिसलती हुई आ रही है तो we square है, और लुढ़कती हुई आए तो क्या होगा, तो फिसलती हुई जब आती है तब तो सारी की सारी एनर्जी क्या है, हाफ एम वी स्क्वायर, और लुढ़कती हुई आएगी तो दोस्तों M V square one plus K square equal to R square, इसको लगाना पड़ेगा डैश। ये हाफ एम हाफ एम कट गया, वी स्क्वायर तो आपका वी स्क्वायर है, ये तेरा वी डैश स्क्वायर है। कौन है रे, कौन है, कौन है, कौन है, कौन है, कौन है, छल्ला, छल्ला मतलब K square by R square one, this is one plus one. ओ लड़के, तो वी स्क्वायर बराबर V dash square multiply two, ये ले भाई वी डैश बराबर V upon root two, V dash बराबर we upon root two, तो एक बटा रूट टू एक ही बात है, वो जो था उसका एक बटा रूट टू हो जाएगा। हाँ या ना? क्योंकि एमजीएच तो बराबर था ना, वस्तु चली कहां से? यहां से, देने वाला कौन है? एमजीएच। और एक बात ध्यान सुनना, जब सीधी आती है तो वेग ज्यादा है, लुढ़कती हुई आती है तो उसका एक हिस्सा तो घुमाने में खर्च होता है और एक हिस्सा चलाने में खर्च होता है, इसलिए वी वी डैश बन जाएगा ना, फिर वी वी नहीं रहेगा क्योंकि वी थोड़ा सा कम हो गया, कुछ हिस्सा कहां चला गया, उसको रोल करने में खत्म हो गया। पल्ले पड़ रही मेरी बात? ओके थैंक यू दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 18 भी अपने आप में पूरी दुकान है, स्टार्ट होगा और खत्म हो जाएगा। देखो ये पुली है, आप सीन देखो, एक दीवार से पुली बंधी हुई है, उस पुली पे एक रस्सी लपेटी हुई है, मांस लटकाओगे तो देखो ये रस्सी नीचे आएगी, पुली घूमेगी ऐसे, ये तो ना घूमने का मतलब टॉर्क, और टॉर्क के दोस्तों दो फॉर्मूले हैं, एक टॉर्क होता है आई अल्फा और एक टॉर्क होता है आर एफ, दोनों को बराबर कर दो। तो दोस्तों आपके सामने सामने आई अल्फा इक्वल टू क्या है, आर एफ, आई आपको निकालना है तो I equal to क्या बनेगा रे, आर एफ बट्टे अल्फा। ओके ओके, अब देख आर की वैल्यू क्या है, पॉइंट चार, एफ क्या है, चार किलोग्राम बाहर है तो चार को दस से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, कितना हो गया चालीस। अल्फा कितना पुत्र आठ ए, ये ले, ये ले मेरे भाई, इसको दो से मल्टीप्लाई कर दे, ये तेरा दो हो गया, तो इसका दोस्तों आंसर आ गया तेरा दो केजी पर मीटर स्क्वायर। क्लियर? बड़ा सिंपल है, गांठ बांध ले, tau equal to I alpha, tau equal to R F, equal कर रहे दोनों को। ओके थैंक यू दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सिक्स नाइनटीन को पढ़ने से पहले इसमें दो चीजों काम आई वो देखो। एक चीज है सिक्सटी आरपीएम, ध्यान दो, आरपीएम का मतलब होता है राउंड पर मिनट। राउंड पर मिनट कुछ नहीं होता, साठ को साठ से डिवाइड कर दो, फिर ये सीपीएस बोलते हैं इसको, राउंड बोल दो, चक्कर बोल दो, सीपीएस पर सेकंड। दोस्तों ये एफ है, तो एफ की वैल्यू वन सीपीएस है, इसका मतलब ये है एक सेकंड में एक चक्कर लगा रहा है, सीधी सी बात ये है यार, एक सेकंड में एक चक्कर लगा रहा है। अब तुझे इसका ओमेगा चाहिए तो ओमेगा अपन जानते हैं क्या होता है, टू पाई एफ है, तो एफ का मान एक है, तो ओमेगा का मान आ गया टू पाई रेडियन पर सेकंड। बोलो हाँ या ना, ओमेगा आ गया ना, बस। अब अगला साहब कहता है इस पहिए को एक मिनट में रोकने के लिए टॉर्क चाहिए, रोकना पहिए को, आजा यार, आजा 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 आजा, ए ए ए ए, ये ले, रोकने का मतलब अंतिम में क्या हो गया, जीरो। तो ओमेगा नोट इक्वल टू क्या है, alpha T. What is omega naught, वो रहा टू पाई, ये ओमेगा नोट तो है, ये ओमेगा नोट ही तो तेरा, तो what is omega naught है, two pi equal to alpha upon T. एक मिनट, टी का मतलब साठ, तो अल्फा की वैल्यू क्या आ गई, पाई बाई थर्टी, बोल हाँ या ना।
अल्फा की वैल्यू क्या आ गई? Pi by thirty. अब अगला मुझसे क्या पूछ रहा है? Required torque. Okay, required torque की बात करें तो कलर चेंज करके यहीं कर दूं मैं, तो वो क्या होता है? Tau equal to I alpha. I कितना आ रहा है? दो। अल्फा तो खुद कह रहा है कितना है? पाई बाई थर्टी, तो साफ साफ पाई बाई पंद्रह ये रहा यार, कोई दिक्कत? ओके thank you dear. ये बहुत प्यारा क्वेश्चन है, मतलब क्वेश्चन तो सारे प्यारे हैं, मतलब ये पैंतालीस क्वेश्चन दोस्तों ऐसे छांट छांट के आपको बिल्कुल शुद्ध यूं, तो सबरी ने राम को बेर खिलाए थे ना भाई, तो इस सबरी के बेर राम खा रहे हैं, इससे अच्छा कुछ नहीं है दोस्तों। देखो एक रोड है ऐसे खड़ी, ध्यान देना, ये रोड ऐसे गिरी दोस्तों, कुछ भी हो जाए कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी, और ऐसी रोड जब जब आती है सेंटर ऑफ मास हमेशा कहां होता है? सेंटर में, बिल्कुल सेंटर मानना पड़ेगा उसको, कि सममित है ना, है ना, सिमेट्रिकल जब भी कोई शेप होती है तो सेंटर ऑफ मास कहां होता है? सेंटर में। ओके डियर, यहां से यहां गिरी, इस पॉइंट को ए कह दे, इस पॉइंट को बी कह दे, तो ए पर इसकी लंबाई क्या है? एल। लेकिन दोस्तों यहां जो एनर्जी है वो एम जी एच की जगह क्या आएगा? M G L by two plus potential plus kinetic zero. अब इक्वल टू पोटेंशियल क्या होगी यहां? जीरो। काइनेटिक क्या है? हाफ आई ओमेगा स्क्वायर। ओ लड़के यहाँ पे एम स्क्वायर नहीं है रे, चली नहीं है, घूमी है केवल, ध्यान चीज का बस। ओके बस अब तेरे सामने सामने है। अब डियर किसके, ये किसके सापेक्ष घूम रही है? किनारे के सापेक्ष घूम रही है, तो किनारे के सापेक्ष आई क्या होता है? भूल गया क्या? M L square by three. हर बात काम है किसमें? ओके अब तेरे सामने सामने है M L G equal to two Y M. I क्या है? M L square by three, और ये क्या है? ओमेगा स्क्वायर। देख दो से दो टिका, एम से एम टिका, तो तेरा ओमेगा और इस एक इस एल से एक एल खत्म कर दे, ठीक है डियर। तो ओमेगा की वैल्यू क्या आ गई? थ्री जी अपॉन एल का root, three G upon L का रूट। ओके डियर, तो तेरा ओमेगा क्या आ गया? Three G upon L upon L का रूट। अब तेरे को इस पॉइंट पे वेलोसिटी चाहिए, रेखीय वेग चाहिए, तो तू जानता रेखीय वेग क्या होता है? V equal to R omega. Okay, R किसके बराबर है? एल के बराबर। ओमेगा किसके बराबर है यहां? Three G by L. दोस्तों इस एल को अंदर लोगे तो दोस्तों इसका फॉर्मूला क्या हो गया? Three G L. भाई इसको याद रख ले रहे, जब भी किसी छड़ की बात आती है उसके किनारे का रेखीय वेग क्या होता है? Root three G L. G बोले तो दस और एल बोले तो वन मीटर, तो आप थ्री जी का मान दस तो तीस, तो तीस का दोस्त पांच का स्क्वायर तो पच्चीस होता है, छह का छत्तीस होता है, तो पांच और छह के बीच ऑब्जेक्ट देख ले तो पांच और छह के बीच एक ऑब्जेक्ट है पांच पॉइंट चार। ओके डियर, thank you. दोस्तों क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, आजा भैया। क्वेश्चन क्या है भूल जा, पर नई बात पे आ, पेज खाली कर भैया। देखो डियर, एक कोई टायर है, ये मान लो साइकिल का टायर है जो चल भी रहा है घूम भी रहा है, तो मैं ऐसा करता हूं, मैं इसके दो टुकड़े कर देता हूं अलग अलग, एक ये मोमेंट, एक ये मोमेंट, और इसको जोड़ के फिर इधर इसका चिन्ह लगा दूंगा। ध्यान दे, मान ले कि मैं एक टायर हूं और मैं इसे घूम भी रहा हूं और चल भी रहा हूं, तो मैं जो चल रहा हूं तो मेरा यहां का वेग भी वी, यहां का वेग भी वी, वहां का वेग भी वी। दोस्तों माना कि लीनियर मोशन है तो यहां की स्पीड भी वी, यहां की स्पीड भी वी और यहां की स्पीड भी वी, और घूम रहा है अपनी जगह, तो दोस्त यहां की स्पीड क्या है वी, यहां की स्पीड क्या है जीरो, यहां की स्पीड क्या है माइनस we. बस तो यहां तो ये वी, ये माइनस वी क्या हो गया रे जीरो, तो फाइनल यहां वी क्या आ गया जीरो। क्लियर। और सेंटर पे दोस्तों वी किसके बराबर हो गया, वी के बराबर हो गया। ऊपर किसके बराबर हो गया, टू we के बराबर हो गया। तो ये जीरो, ये वी और ये टू we, ये इसका एक सिंपल सा एस्पेक्ट है। क्लियर। अब हम क्वेश्चन में आते हैं। क्वेश्चन में मैंने जो बात की थोड़ा चेंज है। मैंने क्या कहा था, यहां का वेग जीरो, यहां का वेग v, यहां का वेग टू we. इसमें दोस्तों यहां का वेग पूछा है, यहां का वेग पूछा है, यहां का वेग पूछा है, तो फिर तो यहां का वेग क्या बन जाएगा, रूट टू we बन जाएगा, तो एक ऊपर एक नीचे, तो यहां जीरो, यहां वी, यहां रूट टू we और यहां टू we. अब देख ले क्या चाहता है अगला। तो अगला ए, ए पर क्या है टू we, B पर क्या है रूट टू we, सी पे क्या है जीरो। ये आंसर आ गया। प्लीज प्लीज यदि सेंटर का वेग पूछ लेता तो क्या होता वी, जो पहले मैंने आपको समझा दिया। क्लियर, ओके, thank you. दोस्तों ये कहता है वही इंक्लाइंड प्लेन पे मोशन है। आजा, क्या कहता है क्वेश्चन पढ़ ले। एक खोखला बेलन, खोखला बेलन, बोल बोल रिंग, हेलो साहब कहता hollow cylinder ring, solid cylinder disc, वही बात है काकड़ी वाली, काटो डिस्क बनती है ना, आजा। बस वो कहता है एक खोखला बेल तल पे लोटनी गति कर रहा, rolling in on a inclined plane, 30 degree का एंगल है, इस तल पे 10 मीटर की दूरी तय करने के बाद उसकी चाल क्या होगी। ये डिस्टेंस क्या दी है 10 मीटर। चाल पूछिए ना, अरे भूल गया क्या, वी स्क्वायर इक्वल टू क्या था रे, two G S sine theta upon A one plus K square by R square. अभी मैंने पूरा किया डेरिवेशन। ए इक्वल टू तो था G sine theta, but V square क्या था two G S sine theta. बस इसका रूट तो बाद में कर लेंगे, चल आ जाए यार। जी बोले तो 10, एस बोले तो 10, तो साफ है अगला 10 मीटर की दूरी कहां पर है रे, ये है। ओके डियर, साइन कितना है रे 30, बोल बोल साइन 30 क्या हो गया वन बाई टू, और ये वन प्लस वन ये काम की चीज है। होलो सिलेंडर मतलब रिंग, रिंग का मतलब वन, ओके। ये तेरा दो, ये दो और दो चार हुआ तेरा, तो एक दो से एक दो काट दे, ये दो बचा, ये तेरा पांच बचा, ये तेरा कितना पचास है, we equal root पचास है, तो दो सात सौ उनचास है, सात पॉइंट कुछ आंसर आएगा, तो सात मीटर पर सेकंड आंसर दे दिया होगा। ऐसा ऑब्जेक्ट कोई है ही नहीं, आंसर कर देंगे। अब बस यार जी का मान तो नौ पॉइंट आठ रखे, एक साथ ही आएगा। ओके thank you दोस्तों। क्वेश्चन नंबर तेईस NEET में आने की चांसेस नहीं है, और आया तो आपको इसका ये फॉर्मूला ही याद रखना पड़ेगा, इसके अलावा आपके पास कोई रास्ता नहीं। टोटली जे क्वेश्चन है, पर लिया इस क्वेश्चन को हम लोगों ने ताकि एक फॉर्मूला आप लोग ढंग से याद कर लें। दोस्तों इस प्रश्न में जो फॉर्मूला काम आएगा म्यू मिनिमम, ध्यान दे, वो फॉर्मूला होगा दोस्तों tan theta upon one plus M R square upon I. ध्यान देना, ये वन है या आई है, कंफ्यूज मत होना इसमें, one plus M R square by I, बस सीधा रखना इस चीज का। मैं फिर से कह रहा हूं NEET का लेवल नहीं है, फिर भी यार दिमाग में आए क्वेश्चन डाल देते हैं अच्छा पंच में। पढ़ो क्या है देखो, a sphere of mass m rolls without slipping on an inclined plane of inclination theta, what should be the minimum coefficient of friction so that the ball rolls down without slipping, यानी बिना स्लिप हुए वो रोल हो जाए। तो दोस्तों सीधा tan theta one plus M R square by L. Okay, तो तेरे सामने सामने टेन थीटा तो है ही है, one plus M R square. Okay dear, और कौन है रे? एम द्रव्यमान का ठोस गोला है, तो उसका दोस्तों आई कितना होता है, दो बट्टे पांच एम आर स्क्वायर। ये दोस्त तेरे सामने सामने क्या होगा, चेंज कर ले यार, ये one plus five by two हो गया, टू ऊपर जाएगा seven, two tan theta upon seven, two tan theta upon seven answer आ गया। प्लीज हम्बल रिक्वेस्ट है, इसको याद करने की कोशिश करना, डेरिवेशन नहीं करा पाऊंगा, लंबा है, अनावश्यक मतलब नहीं है। दोस्तों जो पिछला कराया है मैं इसको भी करा सकता था, बट मैं उस चीज को नहीं कराऊंगा, बाकी करना है तो कोई दिक्कत, तेरी इच्छा कर ले, मैं कब मना कर रहा हूँ। ओके thank you. हाँ डियर, क्वेश्चन नंबर 24, एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन का Best क्वेश्चन है, पढ़ ले क्या देख, पढ़ लिया। अगला कह रहा है circular ring of mass m radius r is rotating about its axis with constant angular velocity omega. Two particles which of mass m are attached to the two diametrically opposite ends of the ring, the angular velocity of the ring will now become. देख भैया सुन रहे ओ लड़के, ये तेरी रिंग है, m द्रव्यमान r त्रिज्या की वर्ताकार वलय खुद के अक्ष के प्रति ओमेगा कोणीय वेग से घूम रही है भैया, सीधी सीधी सी बात है, कोई दिक्कत नहीं। तो भैया इसका तेरा आई क्या है रे, इसका तेरा आई है सिंपल सा एम आर स्क्वायर रिंग है। अब यदि मैं इसके एक यहां रख दूं, एक यहां रख दूं डियर, ठीक है ना, ये तो कह रहा ना, फिर एम द्रव्यमान की दो वस्तुएं वलय के व्यास के विपरीत कोण पर रख दें तो दोस्तों इस अक्ष के प्रति घूमेगी ये, तो सुनो फॉर्मूला क्या आएगा, इसका फॉर्मूला आएगा M R square small M R square small M R square, बोल हाँ या ना। तो capital M R square plus two small M R square, R square बाहर निकाल ले, M plus two small M.
कोणीय संवेग संरक्षण, angular momentum conservation. Angular momentum conservation का मतलब तेरा क्या होता है? J इक्वल टू कांस्टेंट, बोल हाँ या ना? तो J इक्वल टू कांस्टेंट की बात करें तो वही तरीका, पहले I one omega one equal to I two omega two. माना कि पहले I omega दिया, कोई बात नहीं, I one क्या होता है? ओमेगा की ओमेगा I one है तो I one क्या है? एम आर स्क्वायर। आजा खाली कर ले भैया। तो पहले आई क्या है? पहले तेरा आई है एम आर स्क्वायर और पहले ओमेगा मान ले। अब आई टू क्या है? वो रहा R square M plus two small M, और दोस्तों ओमेगा डैश बोल दे उसको, ये कैंसिल आउट हो गया, तो तेरे सामने ओमेगा डैश की वैल्यू आ गई capital M M plus small M omega. Answer निकालना बेटा जी, ये साफ दिखाई दे रहा first year angular momentum conservation पे, simple question. Okay thank you. हाँ दोस्तों क्वेश्चन 25, वो क्वेश्चन आ गया, देखो वो आ गया इंक्लाइंड प्लेन वाला। देखो डियर, अगला स्पष्ट कहता, पेज खाली करना। अपन सब जानते हैं कि किसी इंक्लाइंड प्लेन से, एक इंक्लाइंड प्लेन से solid sphere, hollow sphere, disc, ring, इनको एक साथ छोड़ें तो सीधी सीधी सी बात दोस्तों, जिसका के स्क्वायर बाई are square जितना ज्यादा होगा उतना ही उसका ए कम होगा, और ए जितना कम होगा दोस्तों टी उतना ही ज्यादा होगा। क्लियर? अब आप देखो रिंग का दोस्तों, रिंग का के स्क्वायर बट्टे आर स्क्वायर वन होता है, डिस्क का के स्क्वायर बाई are square एक बट्टा दो यानी पॉइंट पांच होता है, ठोस गोले का, बोल रहा हूं, ठोस गोले का दो बट्टे पांच का मतलब पॉइंट चार होता है, और खोखला गोला होला है उसका दोस्तों दो बट्टे तीन होता है जो पॉइंट छह है। देख ले भैया, अब सबसे कम किसका है? ठोस गोले का। तो सबसे पहले कौन आएगा? ठोस गोला। उसके बाद कौन आएगी? डिस्क। फिर कौन आएगा? खोखला गोला। फिर कौन आएगी? रिंग। आजा क्वेश्चन आ जा भैया। सबसे पहले कौन आएगा? गोला। फिर कौन आएगी? चकती। फिर कौन आएगा? गोलीय कोश। फिर कौन आएगी? वाला इलाज आ गया दोस्तों। सिंपल बात है ना काम का। दोस्तों अब मान के चलना Rotational Motion की ये एक पक्की पक्की प्रॉब्लम है, rolling motion on inclined plane. Clear? Okay thank you. ये मेरा प्रिय प्रश्न रहा हुआ है। हमारी पीटी के जमाने में बहुत प्रिय प्रश्न था। हमारे भगवान सिंह आर्य सर हुआ करते थे, उनका प्रिय प्रश्न था, हमारे प्रिय प्रश्न हो गया दोस्तों। बहुत प्यारा क्वेश्चन है। उनका डायलॉग हुआ करता था, एक, एक क्वेश्चन बनता है कि पोल्स पे बर्फ पिघल जाएगी तो दिन की लंबाई बढ़ जाएगी। ये ऐसे सर सुनाया करते थे कि ध्रुव पे बर्फ पिघल जाएगी तो दिन की लंबाई बढ़ जाएगी। तो वो कहते थे अरे नालायक को पढ़ा करो, ध्रुव पे बर्फ नहीं पिघलने वाली है, दिन की लंबाई नहीं बढ़ने वाली, दिन चौबीस घंटे का रहना है, नालायक को पढ़ा करो। आज भी याद है सर का डायलॉग होगा। दोस्तों उनका आशीर्वाद था कि हम लोग सेलेक्ट हुए, बड़ी बात थी उस समय इंजीनियरिंग सिलेक्शन होना। आज वही क्वेश्चन है दोस्तों ये।
If the earth suddenly shrink such that its radius reduced to half its present value, then the period of the day of reduce. दोस्तों सुनो रहे, ये पृथ्वी है, ये अपने अक्ष पे घूम रही है और अगला कुछ नहीं कहता है, अगला त्रिज्या को हाफ कर देता है। भैया मास वही है, यहां भी मास m, यहां भी मास m, यहां रेडियस r, तो यहां रेडियस होगी r by two. दोस्तों this is example of angular momentum conservation, क्योंकि बाहर से कोई फोर्स नहीं लगा। तो पहले का एंगुलर मोमेंटम इक्वल टू बाद का एंगुलर मोमेंटम। दोस्तों पहले का angular momentum I one omega one, बाद का आई टू ओमेगा टू। पृथ्वी क्या है? ठोस गोला, सॉलिड स्फीयर। तो I one क्या होगा रे? दो बट्टा पांच एम आर स्क्वायर। ओमेगा क्या होता है? Two pi by T one. Okay, I two क्या है? टू बाई फाइव एम ओ लड़के आर बाई टू का होल स्क्वायर। मैं नहीं कह रहा हूं, अगला कह रहा है, रेडियस हाफ कर दिए। इक्वल टू ओमेगा टू क्या है रे? Two pi upon T two. मैं कलर चेंज करूं तेरे लिए, अब इधर आ जा, थोड़ा सा काट दूं, two by five, two by five काट दे। ओके, टू पाई से टू पाई कैंसिल आउट कर दे, वो तेरा आर स्क्वायर बाई फाइव है। बोल बोल, R square upon so T one, R square upon क्या है रे? टी वन है। और ये तेरा दस एक आर का स्क्वायर है रे, तो आर ये, ये बाहर है भाई, सॉरी सॉरी ये बाहर है ना, तो आर स्क्वायर बाई फोर, तो this is R square by four. और ये तेरा कौन है भैया? टी टू है। आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कैंसिल आउट कर दे, टी टू को उधर ले जा, तो T two equal to T one by four. दोस्तों पहले टी वन पृथ्वी के पहले, पहले का दिन कितने घंटे का है? चौबीस घंटे का। तो दोस्तों चौबीस को चार से डिवाइड कर दो तो छह चौ चौबीस। अब दिन की लंबाई कितनी हो जाएगी? छह घंटे। तो आंसर क्या हो गया दोस्तों? हाँ, अब वो कहता है तो दिन की अवधि कितनी कम हो जाएगी, बड़ा अच्छा क्वेश्चन आया, ये सुंदरता है इस क्वेश्चन की। दिन की लंबाई कितनी हो गई? छह घंटे, पर कितना कम हो गया? चौबीस में छह कम करे तो आंसर क्या दोगे? एट्टी। ध्यान देना रहे, साफ कहता है वैल्यू is reduced by, ध्यान देना, दिन कितनी लंबाई का हो गया? छह घंटे का, पर चेंज कितना हो गया? अठारह घंटे। दिन की लंबाई कितनी? चौबीस घंटे। कई तो कलाकार होते हैं बोले साहब दिन तो बारह घंटे का होता है, वो तो रात बारह घंटे की होती है। भाई दिन रात दोनों को दिन ही बोलते हैं। Okay, thank you. Question number twenty seven, ये हमारा प्रिय प्रश्न है भाई, सारे प्रिय क्वेश्चन तो, तो मजा आता है सोल्व करने बाद। मतलब मैं लगा था तीन बजे, कितने बजे लगते हैं अपन लोग? तीन बजे। अभी साढ़े चार बस डेढ़ घंटे से लगातार शूट कर रहे हैं दोस्तों, कहीं थकान नहीं है यार। आप देखो दोस्तों, परसेंटेज के जब भी चेंज होता है, मेरा एक मूल कॉन्सेप्ट है, परसेंटेज चेंज का एक क्वेश्चन एग्जाम में आना ही आना है। यहां तीन डेटा होते हैं, एक को वो कांस्टेंट करता है, एक को आपसे, एक को बदलता है और एक को आपसे बदलवाता है। आपको वो फॉर्मूला काम लेना है जिसमें तीनों आंकड़े आए, कांस्टेंट वाला भी, जो वेरी करता वो भी, और जो आपसे पूछ रहा है। तो स्पष्ट क्या दोस्तों, आपको if the rotational kinetic energy of body increase by 300% then the percentage increase in angular momentum dear, आपको एनर्जी दे दी, एंगुलर मोमेंटम दे दिया, बॉडी वही है, इसका मतलब मास क्या है, कांस्टेंट है, या मोमेंट इनर्शिया क्या है, कांस्टेंट है। लड़के मैं तेरे लिए सारी बात कह दूं, E इक्वल टू होता है हाफ आई ओमेगा स्क्वायर। आजा ऊपर भी आई से मल्टीप्लाई कर दे और नीचे भी आई से मल्टीप्लाई कर दे, तो खुद जानता J इक्वल टू क्या होता है, आई ओमेगा। तो दोस्तों E इक्वल टू क्या हो गया, J square upon two I. तो डियर J की वैल्यू क्या आ गई, रूट टू ई आई। ये तो याद है क्योंकि P इक्वल टू क्या होता है, रूट टू एम ई। याद कर, E तो E है, I किसे M आ जाता है। तो ये तो समझना तरीका था, मुझे सीधा तो याद करवाना है दोस्तों। J इक्वल टू होता है root two, sorry J equal to, देखो आप ऐसा मत करो, रट्टा मत मारो, आप जानते हो P इक्वल टू होता है under root two M E. P की जगह क्या आएगा, J, M की जगह क्या आएगा, I। ये, ये फॉर्मूला हो गया तेरा। अब अगला क्या कहता है, एनर्जी कितनी है, 300%। अब सुनो, फॉर्मूला बन गया। अब पहले कुछ ही है, अब ये हो गया। तो मेरा फंडा है, जो बदलता है उसके पीछे वन टू लगाओ और इक्वेशन एक में इक्वेशन दो का भाग टिकाओ। ओके, तो भाई J one upon J two equal to E one upon E two, दो से दो कट गया, आई से आई कट गया। ओके डियर, बस हो जा मेरे साथ स्टार्ट। इसको मिटाऊं तेरे लिए दोस्त। अगला स्पष्ट कहता है J one upon J two. दोस्तों इस प्रकार के प्रश्न जब भी स्टार्ट होंगे हमेशा स्टार्ट करो हंड्रेड परसेंट। और सुन ले भैया, स्टार्ट करो सौ परसेंट से। माना पहले एनर्जी कितनी है रे, सेंट परसेंट, अब कितनी होगी दोस्तों, चार सौ। कितना परसेंट इंक्रीज हुआ, तीन सौ। बस डियर, तो ये एक बट्टा, ये तेरे सामने एक बट्टा दो आ गया। तो दोस्तों J two equal to two J one, और इसको वापस कन्वर्ट कर लो सौ से मल्टीप्लाई करके, दो सौ परसेंट ऑफ जे वन। मेरा प्रश्न स्टार्ट कहां से हुआ है, सौ परसेंट से। मैं किस पे आ गया, दो सौ परसेंट पे। How much increment, hundred percent. दोस्तों आंसर क्या आएगा इसका, हंड्रेड परसेंट। सुनो रहे, इस प्रकार के प्रश्नों में वो फॉर्मूला लिखो, एक बदलता है, एक बदलवाता है, एक कांस्टेंट है। इक्वेशन वन बनाओ, इक्वेशन टू बनाओ, जो बदलते उनके पीछे वन टू लगाओ, एक में दो का भाग टिकाओ, और स्टार्ट कहां से करो, हंड्रेड परसेंट से। लास्ट में दो सौ में से हंड्रेड माइनस कर दो, क्योंकि तो दो सौ पे कहां से आया है, सौ से चल के। How much increment, hundred. Answer क्या आ गया, hundred percent. Clear, thank you. अट्ठाईस पे दोस्तों वो क्वेश्चन जो अपने एक दो क्वेश्चन पहले किया है, वो एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन। आ जाओ पढ़ो, क्वेश्चन क्या है, पढ़ लिया, ओके। वो कहता है I one जड़त्व आघूर्ण की शक्ति उस समय फ्रीली ओमेगा वन से दोस्तों ये कोई डिस्क है, ध्यान दो, ये डिस्क है, इसका I one है, ओमेगा वन है, और दूसरा कोई डिस्क है उसका आई टू है, इसके ऊपर धीरे से गिरा दी गई। आ जाओ जी, दूसरी कोई डिस्क है जो इस पे टिका दी, जिसका आई क्या है, आई टू है, बस।
मतलब ये है यार, एक डिस्क घूम रही है आई वन ओमेगा वन, एक और टिका दी उसका आई टू है, तो कॉमन सेंस की बात है, ऊपर से रखा तो बाहर से फोर्स तो लगा ही नहीं, तो घटना से पहले का एंगुलर मोमेंटम और घटना के बाद का एंगुलर मोमेंटम, तो घटना से पहले का एंगुलर मोमेंटम क्या आ रहा है आई वन ओमेगा वन, घटना के बाद क्या होगा, सिंपल सिंपल है, आई देखो क्या होगा, घटना के बाद दोनों का सुना रहा है, जब आके टिक गई तो ओमेगा अलग अलग नहीं हो पाएगा, तो मैं क्या है I one omega plus I two omega, इसको डैश कहना पड़ेगा। ओके, तो ओमेगा डैश पूछ रहा है तो ओमेगा डैश तेरे सामने सामने क्या आ गया है I one upon I one plus I two multiply omega, this is omega dash. तो ये देख ले कौन सा यार, तो I one omega but ये फर्स्ट आंसर हो गया, क्या दिक्कत है। घटना से पहले, मैं घटना बोलता हूं, घटना मतलब इंपैक्ट, घटना से पहले घटना के बाद क्या angular momentum conservation. Okay thank you. दोस्तों इस प्रश्न को समझने से पहले आप भूल जाओ प्रश्न क्या, मेरे को समझो आप। मेरे पास एक रस्सी है जिसकी लंबाई मान लो दो मीटर है और मैं इसको घुमा रहा हूं ऐसे, और अचानक मेरे हाथ से रस्सी को खींच के इधर एक मीटर कर दूं और फिर घुमाऊं, तो बताओ स्पीड घटेगी बढ़ेगी? बढ़ेगी। आप कहोगे साहब बड़ी रस्सी घुमाएंगे, आप तो वही घुमाने वाले हो, तो धीरे घूमेगी, छोटी रस्सी तेज घूमेगी, क्योंकि आर घटता है तो वी बढ़ता है, एम तो कांस्टेंट है, इसी का नाम एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन है। बस M one V one R one equal to M two V two R two M one M two cancel out कर दे। अब v और r का मल्टीपल लड़के, v और r का जो मल्टीप्लिकेशन कांस्टेंट है, यदि r half होगा तो v double हो जाएगा। पेज खाली कर। ओके डियर, तो माना पहले v है तो दोस्तों v dash का मान क्या हो जाएगा टू we. पहले गतिज ऊर्जा फिर क्या होगी half m v square, this is I initial, E initial sorry, तो what is E final half m V naught का स्क्वायर। लड़के ध्यान दें मेरी बात पे, we note क्या है रे टू we का स्क्वायर, ये ले भैया half m V square multiply by four, this is half m square by four, ये आपके सामने सामने है, कितना गुना हो गया दोस्तों चार गुना हो गया। अब आप इसको इसमें पुट करना चाहें, इस तरह से पुट करना चाहें, गति इसका अंतिम मान क्या है तो टू एम we note का होल स्क्वायर। आप क्वेश्चन में वापस रहा, खाली करें पेज को, तो ये तेरे सामने सामने ना हाफ एम we note का स्क्वायर, we note क्या है टू we का स्क्वायर, तो half m v square four, ये तेरा हाफ एम वी स्क्वायर की वैल्यू क्या है दोस्तों, तो इसको काट दो तो ये आपके सामने टू एम वी स्क्वायर, वो we note कह रहा मैं वी कह रहा हूं, आंसर माना एक ही बात है। क्वेश्चन माना बेटा, ये इसको मिटाओ और क्वेश्चन मारो तो ये रहा two m V naught square, clear angular moment. अब ये NEET में आई प्रॉब्लम सोच लो क्या आता है एग्जाम देख लो। क्वेश्चन थर्टी पढ़ लिया, बड़ा सिंपल क्वेश्चन है। Two rotating bodies have same angular moment, angular same angular momentum, but their moments of inertia are I1 I2, which body will be higher kinetic energy of rotation. दोस्तों मेरी बात सुनो, फिजिक्स में जब भी इस तरह की बात आती है, जब डेटा आते हैं दो तीन ना, तो एक डेटा कांस्टेंट होता है, एक वेरी करता है, एक वेरी करवाता है। इस फॉर्मूले की खास बात है कि वो डेटा फॉर्मूले में आना बहुत जरूरी है जो कांस्टेंट होता है। कांस्टेंट कौन है? Angular momentum. दोस्तों एक सिंपल सा फॉर्मूला है, G equal to two I E का under the root, J sorry not G, J, J equal to root two I E. ये वैसा ही है, हेलो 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 एवरीबॉडी, ये वैसा ही है P equal to two M E. याद करो तो वहां जो काम M करता है, यहाँ वो काम I करता है, E तो E रहता है। अब आप खुद कह रहे हैं कि एंगुलर मोमेंटम क्या है, कांस्टेंट है। इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों? इसका मतलब I equal to constant हो गया, इसका मतलब E इनवर्सली प्रोपोर्शनल I हो गया। I वन I to से बड़ा है तो E to E one से बड़ा है, तो दोस्तों आपका आंसर सेकंड आ गया। बिल्कुल सिंपल बात है, कहाँ दिक्कत है बता। ओके thank you. दोस्तों ये प्रॉब्लम देखने में थोड़ी सी बड़ी लग रही है, बाकी एक सिंपल प्रॉब्लम है। देखो दोस्तों ये कोई स्क्वायर प्लेट है, तो इस अक्ष के प्रति इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है M A square by six, A इसकी भुजा है। अब सिमेट्री काटने के बाद कहीं काट लो सिमेट्रिकल चारों सेक्शन में वैल्यू वही रहेगी M L square by six, क्योंकि सिमेट्रिकल काटने के बाद आप जानते हैं, याद नहीं क्या I one बराबर आई टू बराबर I three I four होता ना, तो सेम वही हो जाएगा M A square by six. Okay dear, thank you. दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टी टू आज वो क्या कहता है, ये बहुत सिंपल एस्पेक्ट क्वेश्चन है, बट एग्जाम ही आते NEET देना आपको, जे एडवांस देना यार। Two bodies have their moments of inertia I and 2I respectively about their axis of rotation if their kinetic energy of rotation are equal. Hello dear, kinetic energy of rotation are equal, their angular momentum will be in the ratio. दोस्तों फिर वही बात आ गई, सेम क्वेश्चन है। अगला साहब कहता है दोस्तों जड़त्व गुण एक का आई है एक का टू आई है, गुणन गतिज ऊर्जाओं का मान समान है, तो कौन ये संवेग का अनुपात बताओ दोस्तों। आजा जे इक्वल टू क्या है रे, टू ई आई का रूट, बोल हाँ या ना। बस दोस्तों अगला साहब कहता है दो वस्तुओं के जड़त्व गुण गुण इससे गुणन गतिज ऊर्जा ये दोस्तों इक्वल है, तो आपके सामने सामने है J one upon J two equal to root I one upon I two. I one क्या है आई, आई टू क्या है टू आई, तो आंसर क्या हो गया one is to root two. Same process है। ओके thank you. दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, यहां रुके, बहुत ईजी है लेकिन बहुत आसानी से नेगेटिव होता है। ये क्वेश्चन बच्चा करके जरूर आता है और इसमें किसको इनिशियल माने किसको फाइनल माने इस पे डिपेंड करता है, और दोनों ऑब्जेक्ट आते हैं, इसको इनिशियल मानोगे इसको फाइनल मानोगे तो उसका आंसर यहाँ मौजूद है और एग्जाम पक्का होगा। उसको इनिशियल मानोगे उसको फाइनल मानोगे तो, तो लड़के को क्या लगता है, मतलब पूरी कैलकुलेशन की है यार, मेरा गलत कैसे हो सकता है। बस ये इस क्वेश्चन की ब्यूटी है। आज क्वेश्चन क्या कहता है, the moment of the force, ये फोर्स है at two zero minus three about the point this is given. तो साफ कहता है इस बिंदु पे कार्य, इस बिंदु के सापेक्ष दोस्तों इसके रेस्पेक्ट है, this is initial this is final, बस सीधी सी बात, बस एक ही बात है इसमें। देखो उसके रेस्पेक्ट में है ना, तो जिसके रेस्पेक्ट में वहां से दुकान शुरू होती है, सीधी सी बात है।
क्लियर? तो वो इनिशियल है, ये फाइनल है। क्या चाहिए आपको? टो। तो टो इक्वल टू क्या होता है? आर क्रॉस एफ। तो आर क्या होगा? R final minus R initial. इसको वेक्टर लगा दो, कोई फर्क नहीं, ये तो कॉमन सेंस की बातें हैं यार, इतना तो आप कर लोगे। Okay, what is R final? ये फाइनल है ना, तो two I cap plus zero J cap minus minus three K cap, और इसमें से अपन माइनस कर दें तो माइनस क्या होगा? Two I cap minus two J cap और माइनस टू के कैप, इसको बाहर एक एफ से मल्टीप्लाई कर दो, थोड़ा सा आपके लिए कर दूं इजीली। तो ये क्या हो गया रे? Two I cap minus three K cap minus two I cap plus two J cap और plus two K cap cross what is F? Four I, four I cap plus five J cap minus, सबसे कैप लगा लो यार, इतना मैं इतना से याद हूँ, ये कैप सब लगा ले। टू आई, टू आई क्या हो गया भैया? जीरो। अब तेरा ये क्या माइनस थ्री के टू के, तो क्या बचा? माइनस के, और क्या बचा? जीरो। तो यूं कह दूं इसको जीरो आई कैप, बोलो भाई, प्लस टू जे कैप और minus K cap cross four I cap plus five J cap minus six K cap. इनका आपको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करना है, बोलो हाँ या ना? ठीक है डियर। तो अब इसका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कैसे होता है ये भी लो आपको मैं करके दिखा देता हूं, बस इतना आंसर है। मिटाऊं इसको मैं, अरे कुछ नहीं किया मैंने, मुद्दे की बात सुनना। इसमें कौन इनिशियल है, अक्सर बच्चा क्या मानता है कि ये इनिशियल होगा ना, उसके रेस्पेक्ट में है तो इनिशियल माइनस फाइनल। आप जानते हो डेल्टा आर क्या होता है? R final minus R initial. This is displacement vector multiply force. बस मुद्दे की बात इतनी थी। उसके बाद तो दोस्तों सिंपल सी बात अपन करने जा रहे हैं। अब अपन इसको वेक्टर मल्टीप्लाई करें तो वेक्टर मल्टीप्लाई I think आप सब लोग करना जानते हैं, मेरे हिसाब से कहीं कोई दिक्कत नहीं है। ये आई है, ये जे है, के है, ये जीरो, ये टू, ये माइनस वन, ये फोर, ये फाइव, ये माइनस सिक्स। अब मेरे हिसाब से कई बार क्या होता है दोस्तों, इसमें एक से काम चल जाता है। इसको दबाएंगे, ये माइनस बारह और प्लस पांच, माइनस सात आई आया, बट माइनस सात आई तो इसमें भी आ रहा है और इसमें भी आ रहा है, तो आगे चलना पड़ेगा। अब इस पे आ जाओ, जे वाले पे आते हो तो दोस्तों जे वाले पे आते हो तो सीधी सी बात है, ये आपका क्या है, बाहर माइनस का साइन होता है, ये माइनस चार, ये जीरो है, ये दोस्तों माइनस चार जे हो गया, तो आंसर आ गया। तो आगे नहीं करना होता एग्जाम पूरा पूरा नहीं करना होता है माइनस, क्यों यहाँ माइनस चार जे नहीं है, आंसर आ गया हमारा। ओके, ये ये शॉर्ट, ये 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 चीज शॉर्ट नहीं मारी है मैंने, ये ट्रिक है एग्जाम की। अब क्यों मैं के क्यों मल्टीप्लाई टाइम इसको मेरा। ओके थैंक यू दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 34 तो रिपीट है प्लीज, हो गया, ये भूल से रिपीट रिपीट हो गया, इसका आंसर फोर्थ है, अब चेंज तो नहीं कर पाएंगे, आगे थैंक यू। ये एक NEET की बहुत बेहतरीन प्रॉब्लम है, सुनो क्या देखो पढ़ो।
अगला साहब कहता है जब कोई ठोस गोला बिना फिसले लुढ़कता है तो स्थानांतरण गतिज ऊर्जा और कुल ऊर्जा का अनुपात क्या है। पेज खाली कर भाई, एक बार क्वेश्चन दोबारा पढ़ा मेरे को। साहब कहता है when a solid sphere rolls without slipping. देखो दोस्तों बताऊं क्या है, नत तल पे पिंड की लोटनी गति, मेरा प्रिय लाइन है, नत तल पे पिंड की लोटनी गति, rolling motion on inclined plane. आजा भैया, देखो दोस्तों इसका एक ही फॉर्मूला है, केवल काइनेटिक की बात करते हैं, ट्रांसलेटरी तो हाफ एम वी स्क्वायर, केवल रोटेटरी तो हाफ आई ओमेगा स्क्वायर। यहां दोनों है, घूम भी रहा है और चल भी रहा है, है ना। यह है साइकिल का टायर, घूमता भी है चलता भी है। आ जाए क्वेश्चन में, आ जाओ वापस। किसका रेशियो पूछता है, स्थानांतरण गतिज ऊर्जा और कुल ऊर्जा। हेलो, स्थानांतरण कितनी होती है, हाफ एम वी स्क्वायर। कुल कितनी है रे, half M V square one plus K square by R square. ये कैंसिल आउट। चल क्वेश्चन में आ जा, कौन है भाई, ठोस गोला, क्या होता है के स्क्वायर आर स्क्वायर, दो बट्टे पांच। तो दोस्तों ये क्या हो गया, one plus two by five, इतना तो कर दूं यार, फाइव ऊपर ले जा, फाइव अपॉन सेवन, कहां दिक्कत है यार, सीधा सा आंसर है five upon seven. Okay thank you. Question number thirty six जो क्वेश्चन किया है, अब आपको मैं करा रहा हूं प्रैक्टिस, ये दो तीन क्वेश्चन इसलिए डाल रहे हैं बार बार, ये प्रैक्टिस के लिए, क्योंकि जितने कॉन्सेप्ट थे ना रोलिंग मोशन के, Rotational Motion के, वो करीब करीब आपको दे दिए NEET लाइक, ठीक है डियर। देखो the total kinetic energy of body of mass 10 KG, radius 0.1 metre, moving with a velocity 2 metre per without slipping, 32 8 joule, radius of gyration of body. आपको दोस्तों इसका रेडियस ऑफ ग्राइशन का मतलब क्या निकालना है। ओके, 10 किलोग्राम द्रव्यमान 0.5 मीटर त्रिज्या की वस्तु बिना पिछले 2 मीटर पर सेकंड के वेग से लुढ़क रही है, इसकी कुल गतिज ऊर्जा इतनी है, तो घूर्णन त्रिज्या क्या है? बिड़ो बिड़ो बिड़ो, only for your practice. Okay, what is E? 32.8, इस दो को इधर लिया, मल्टीप्लाई कर दे। What is M? 10, V बोले तो दो, तो दो दूनी चार, ये one plus K square upon R square. R कितना भैया? पॉइंट पांच, मल्टीप्लाई पॉइंट पांच, बोल हाँ या ना, कोई दिक्कत नहीं। ओके डियर, इस 40 को इधर लिया, इसको कर दे ऐसा, ये तेरा 20 हो गया। अब थोड़ा सा तेरे लिए गुणा भाग कर दूं, 32.8 upon 20 equal to 1 plus K square by क्या है, point two five, point five multiply point five, two five. चलो थोड़ी सी होगी कैलकुलेशन, जरा भाग देना भाई। 20 का भाग कितनी बार गया इसमें? एक बार गया, 12 बचे। ओके डियर, 12 बचे, तो 12 बचे 128 हो गया, तो 128 का मतलब भाग कितनी बार जाएगा?
छह बार, तो ये पॉइंट सिक्स एट बचा, zero four equal to one plus K square upon point two five. अब देख वन पॉइंट सिक्स फोर को इधर ले जाए इसको, तो क्या बचा पॉइंट सिक्स फोर, तो point six four point two five equal to K square, point six four point four का रूट है, point five point two five sorry point eight का, ये किसका, इसका रूट, रूट कर लेना इसका, रूट कर दे तो इसका रूट क्या होगा पॉइंट एट, इसका क्या होगा पॉइंट फाइव, तो point eight multiply point five चालीस आ गया दोस्तों आंसर ये। अब थोड़ी तो ट्रिक मारनी पड़ेगी थोड़ी सी, देखो आंसर बड़ा फिक्स है, सिक्सटी फोर ही आया है, सिक्सटी फाइव नहीं आया है, रूट लेना है। Okay thank you. Question thirty seven, angular momentum की डायमेंशन, मेरा पच्चीस साल का अनुभव है, सबसे ज्यादा बार एग्जाम में आया हुआ है। ये बताओ क्यों इंपॉर्टेंट है? ये इंपॉर्टेंट ऐसे नहीं है अरे एटॉमिक स्ट्रक्चर पढ़े, पढ़ ले पढ़ ले, M V R equal to N H upon two pi, angular momentum की डायमेंशन वही है जो प्लांक के कांस्टेंट की, ये काम की चीज। M one L two T minus one, M one L two याद है भाई, उंगली पे याद कर, M one L two T minus, बस काम की बात ये है, N constant two constant pi constant, कौन किसके इक्वल? प्लांक को। अब लड़का सोचता है एंगुलर मोमेंटम कहां से प्लांक कांस्टेंट आ गया, तो याद कर M V R equal to N H upon two pi. Okay thank you. ये थर्टी एट फिर एक क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए है। अगला कहता है कि वलय बिना वो वलय है, इस बार इस बार स्थानांतरण और घूर्णन ऊर्जाओं का अनुपात पूछा। आ जाओ जी, वलय है तो पहली बात तो सुन लो रे, वलय का K square by R square क्या होता है, वन होता है। Okay, E translatory upon E total, you लिख दू तू कहे तो E translatory upon E total. What is E translatory? Half है M V square. What is total? Half M V square one plus K square upon R square. ये कैंसिल आउट दोस्तों, आंसर आ गया एक बट्टा दो, आंसर आ गया घूर्णन घूर्णन घूर्णन। ओके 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 सॉरी, ये तो ई ट्रांसलेट ई टोटल का है, ये क्या पूछ रहा है स्थानांतरण और घूर्णन का। ले भैया वापस कर ले, तो ये कौन है हाफ एम वी स्क्वायर, और ये कौन है half I omega square. Okay dear, हम जानते हैं अब आई ओमेगा स्क्वायर तो कुछ होता नहीं भैया, तो भैया अपने क्या करते हैं, लो जी लो जी अभी करते हैं, घबरा मत तू घबरा मत, अपन थोड़ा गलत पड़ गए। तो ये एम स्क्वायर तो एम स्क्वायर रहेगा। आई क्या होता है एम आर स्क्वायर या एम के स्क्वायर, आई क्या होता है एम के स्क्वायर, we equal to क्या होता है आर ओमेगा, तो we equal to क्या हो जाएगा we square बट्टे आर स्क्वायर, ये इससे कट गया तो one upon K square by R square हो गया डियर, तो आंसर क्या हो गया वन इस टू वन हो गया। क्या दिक्कत है, कोई बात ही नहीं है। वैसे भी तो याद कर ले भाई, वलय में दोनों आदि आदि हो जाती है, सीधी सी बात। वलय में काइनेटिक और पोटेंशियल का, सॉरी क्या बोल रहा हूँ, रेखीय गतिज ऊर्जा और घूर्णन गतिज ऊर्जा, ट्रांसलेटरी और rotatory kinetic ratio one is to one होता है, क्योंकि आधा आधा बट जाता है, बस एक अनुपात एक होता है। Thank you.
39 के बिना तो NEET होती नहीं है। इंक्लाइंड प्लेन पर rolling motion A equal to G sine theta one plus K square by R square. पढ़ ले भैया, एम द्रव्यमान का ठोस गोला जा रहा है लड़के, ठोस गोला मतलब K square by R square, दो बट्टे पांच, सीधा सीधा उतरा गया लड़के। A equal to G sine theta one plus K square upon R square. Okay, तेरे सामने सामने है, this is G sine theta, solid ठोस गोला है ना, ये दो बट्टा पांच, ये पांच सात बट्टा, तो ऊपर पांच बट्टा सात, ये ले भाई आंसर आ गया। देखो आराम से हो रहा है ना, क्योंकि हमने 45 क्वेश्चन एक टॉपिक कर लिए, एक टॉपिक में इससे ज्यादा क्वेश्चन नहीं बनते डियर, NEET में नहीं बनते, लॉजिक फिक्स होते हैं, कॉन्सेप्ट फिक्स होते हैं। Okay thank you dear. Question number 40 वैसे देखा जाए तो क्वेश्चन है नहीं मेडिकल का, बट एक फॉर्मूला हमें आपको याद करवाना है, इसलिए इस क्वेश्चन को लिया गया है। आप क्वेश्चन पढ़ो क्या कहता है, क्वेश्चन पढ़ लिया तो साफ कहता है आर रेडियस और एम मास का एक एक समान खोखला बेलन के चारों ओर एक मास रहित एक डोरी है जो एम द्रव्यमान से लटकी हुई है, डोरी बेलन फिसलती है, मतलब वो फिसलती नहीं है, फ्रिक्शन वगैरह। तो जब छोड़े जाने पे द्रव्यमान किस त्वरण से गिरेगा। दोस्तों इस प्रकार के जो प्रश्न आते हैं तो उनका एक सिंपल फॉर्मूला होता है A equal to G one plus, so A equal to G one plus I upon M R square. ये लो जी, गांठ बांधो इस बात की, बस अब हो गया आपका दोस्तों। A equal to G one plus I, I क्या होगा, M K square upon M R square. K square by R square क्या होगा आप जानते हो, मैंने सुबह पढ़ाया आज, खोखला बेलन यानी आपकी रिंग, ये एक हो गया तो एक एक दो हो गया दोस्तों। A equal to G by two, आप क्वेश्चन में आए भाई, A equal to G by two. फिर से कहता हूं, केवल इस फॉर्मूले को याद कराने के लिए आपको मैंने काम किया है। ओके थैंक यू। हाँ डियर, इसका भी एक सीधा ट्रिक है, देखो सुनो, ये आपके सामने देखो पूरा ऐसे होता है, ऐसे भी कर सकते हैं पूरा करके इसके दो टुकड़े करके निकाल कैसे, पर इसमें ऐसा नहीं करेंगे अपन, ये कहते हैं इतना ही टुकड़ा बचा हुआ है। तो दोस्तों इस अक्ष के प्रति आपको मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है, तो उसका फॉर्मूला है, इस डिस्टेंस को एच कहना पड़ता है फिर। तो दोस्तों I equal to होता है M H square by six. H क्या है तो खुद देख, ये एंगल क्या है 90, ये 90 था कितना है 45, तो ये क्या हो गया L cos 45, L cos 45 क्या होता है एल बाई रूट टू। तो दोस्तों एच का मान क्या आ गया एल बाई रूट टू। बस मेरे भाई इसकी वैल्यू पुट कर दे तो ये तेरा एल स्क्वायर, ये 6 है वो 12, तो एम एल स्क्वायर अपॉन 12, ये तेरे सामने आंसर आ गया M L square upon 12। Okay thank you दोस्तों। क्वेश्चन 42, इस क्वेश्चन को थोड़ा समझो। देखो आप एक पेज खाली कर, मैं आज एक बार फिर रिपीट करता हूं चीजों को। देखो दोस्तों दो प्रकार की गति होती है, एक होती है लीनियर, एक होती है रोटेशनल, रेखीय गति, घूर्णन गति। शुरू करो, इधर जो काम एस करता है यहाँ वो काम थीटा करता है, इधर जो काम वी करता है वो क्या होता है D S by D T, इधर वो काम दोस्तों आपका ओमेगा करता है वो है d theta by D T, इधर जो काम ए करता है वो क्या है dv by D T या d square S upon D T square, इधर वो काम अल्फा करता है क्या d omega by D T या d square theta by D T square. बोलो हाँ या ना दोस्तों। इधर जो काम एम करता है इधर वो काम आई करता है, इधर जो काम एफ करता है इधर वो काम टो करता है। F equal to M A होता है, इसलिए दोस्तों याद करो tau equal to I omega होता है। ओके डियर, इधर जो काम पी संवेग है, ये पी दोस्तों मोमेंटम है, इधर जो पी करता है उधर वो जे करता है, तो याद करो पी इक्वल टू क्या होता है एम वी, तो एम की जगह आई, जे इक्वल टू क्या होता है आई ओमेगा। पले पड़ी बात तेरे यहां तक पले पड़ी, कोई दिक्कत? पी यहां ये मोमेंटम है, पावर नहीं है, तो P equal to M V, तो J equal to I omega, tau equal to I alpha, sorry ये गलत हो गया, टो इक्वल टू आई, और देखो ना एम की जगह आई और ए की जगह alpha, tau equal to I alpha. चलो जी खाली कर लेते हैं, फिर वापस और आगे चले, और आगे चले, वो इधर लीनियर है, इधर आपका रोटेशनल है, आगे चल। मैं पावर की बात करूं तो पावर इक्वल टू क्या होता है दोस्तों, याद करो एफ डॉट वी, तो इधर जो पावर है वो क्या हो जाएगा टो ओमेगा, इधर एनर्जी काइनेटिक क्या होती है हाफ एम वी स्क्वायर, तो इधर एम की जगह आई और ये क्या हो जाएगा हाफ आई ओमेगा स्क्वायर। चल भाई इधर v equal to U plus A T, इधर omega equal to omega naught plus alpha T. दोस्तों S equal to U T plus half A T square, तो theta equal to omega naught T plus half alpha T square. आगे चलो v square equal to U square plus two A S, omega square equal to omega naught square plus two alpha theta by G. और जान लेगा बच्चे की सब आगे ना, सारे फॉर्मूले जैसे हैं, दो है ही नहीं, बस यही सारा एक इसमें से एक चीज मुझे अप्लाई करनी है मेरे क्वेश्चन में। आजा, ये सिंपल क्वेश्चन है। अगला साहब कहता है एक वलय और एक चकती, मास अलग मास अलग अलग है, एनर्जी सेम है, वलय पे मंदन बल टो लगा रोका गया, एन रुक जाती है, इतना ही इस पे लगाया गया तो कितने घूर्णन के बाद रुक जाएगी। ठीक है डियर, सिंपल सी बात है। रुक जाने का मतलब क्या है, विराम कंडीशन में आएगी, तो हम क्या काम लें इस पे, पावर काम लेंगे। ठीक है डियर, वर्क काम लेंगे। दोस्तों वर्क इक्वल टू क्या होता है, वहां एफ डॉट एस होता है, यहाँ वर्क इक्वल टू क्या होगा, एफ क्या आएगा टो, यहाँ थीटा। अब तो खुद कह रहा है यार एनर्जी समान है, वर्क समान हो गया, सीधी सी बात है। वर्क क्या होता है, डिफरेंस ऑफ एनर्जी होता है। आप साफ कह रहे हो मंदन समान है, तो दोस्तों थीटा भी समान हो गया, तो वो भी एन चक्कर लगाएगा और ये भी एन चक्कर लगाएगा। बोलो है ना, ओके थैंक यू। दोस्तों ये क्वेश्चन ठीक सा क्वेश्चन है, थोड़ा सा इसमें कंफ्यूजन भी पैदा कर सकता है क्वेश्चन। अच्छा क्वेश्चन देखना, कहता है एम मास का ठोस गोला एक फ्रिक्शन लेस से वी लुढ़कता हुआ आ रहा है और इस स्प्रिंग को दबाता है, तो स्प्रिंग में अधिकतम संपीड़न क्या होगा? दोस्तों यहाँ जैसे गोला है तो इसमें हाफ, देखो ध्यान से, इसमें हाफ एम वी स्क्वायर भी है और half I omega square equal to half K X square है। लेकिन दोस्तों टच होते ये स्टेप क्या हो जाएगा आपका, जीरो हो जाएगा, घूमना बंद हो जाएगी। तो हाफ एम स्क्वायर जो है वो इसको कंप्रेस करेगी। तो दोस्तों हाफ हाफ एम काट दो तो एक्स का मान आ गया कि M V square by K, ये लो M V square by K. Okay thank you. दोस्तों क्वेश्चन 44 याद करो, हमने जब पेपर्स के सॉल्यूशन किए थे, ये I think 2013 की प्रॉब्लम है NEET की, जहां तक याद है मेरे को वही प्रॉब्लम। देखो ध्यान सुनो क्या कहता है, एम द्रव्यमान का एक कण पीसी रेखा, देखो एम द्रव्यमान कण पीसी रेखा के अनुदिश चल रहा है। ओके देखो साहब है, a particle mass m moves along line PC with velocity v, what is the angular momentum of the particle. इसके सापेक्ष दोस्तों मोमेंटम क्या है, तो इसके सापेक्ष मोमेंटम क्या होगा, एम वी आर. एम आपको पता है, वी आपको पता, आर हमेशा क्या होगी, परपेंडिकुलर। ध्यान रखना इसमें आर हमेशा क्या होती है, परपेंडिकुलर, वो किसके बराबर है, एल के बराबर है। तो एम वी एल, ये लो जी एम वी एल, बड़ा सिंपल है देखा जाए तो। इसमें खास बात है डिस्टेंस हमेशा क्या लेंगे, लंबवत लेंगे, परपेंडिकुलर लेंगे। ओके थैंक यू दोस्तों क्वेश्चन 45, देखो इसको प्रश्न को पढ़ो। वो कहता है पहिए पे बल लगाने वाला जो टॉर्क है वो इसके कोणीय मोमेंटम को, एंगुलर मोमेंटम को 4 सेकंड में यहां से यहां कर देता है, तो बल आघूर्ण का परिणाम क्या है, टॉर्क का मैग्नीट्यूड क्या है। देखो ध्यान दो, भूल गया क्या है, F equal to D P by D T, F बोले तो टो, पी बोले तो ये ले यार D G by D T, J क्या है, J final minus J initial upon है डी टी। ओ बिडू फाइनल क्या है, five A naught minus three A naught, two A naught sorry, कितना बच गया, थ्री ए नोट। कितने सेकंड में रहे, 4 सेकंड। आंसर क्या आ गया, थ्री बाई फोर। ये ले यार क्या दिक्कत है, भी थोड़ा बोलने में गड़बड़ कर दिया मैंने, थ्री बाई फोर है right, five minus two three A naught by four. Okay thank you. Okay dear, Rotational Motion पंच 6 का कंप्लीट हो गया वीडियो सॉल्यूशन। 20 मुझे पंच देने हैं, 6 दे दिए, और मूल पार्टिकल डायनेमिक्स आज खत्म हो जाती है। यूनिट डायमेंशन से लेके अप टू Rotational Motion को मूल हम डायनेमिक्स कहते हैं, काइनेमेटिक्स कहते हैं, वो आज पूरी हो जाती है। अब आगे फिर रोटेशनल है, ऐसा आपका ग्रेविटेशनल है, ऐसे ऐसे हम आगे बढ़ेंगे। ओके डियर, थैंक यू, नमस्कार।